नंदन के बीच, सागत के बीच मभाई राजीव जी को आमन तरित करते हैं परंपू जिनिये स्वामी जी भारत स्वाविमान के अभियान में लगे हुए सभी माताओ बहनो भाईयो स्वामी जी ने जैसा मुझे निर्देश दिया है वहीं से मैं मेरी बात शुरू करता हूँ कि परिवर्तन जब होता है तो शुरू में किसी को भरोसा नहीं होता और बाद में वो हो जाता है भारत से मैं मेरी बात शुरू करता हूँ भारत में अंग्रेजों की व्यवस्था 1757 में इस्थापित हो गई माने अंग्रेजी सरकार East India Company की सरकार 1757 में बन गई पहले बनी बंगाल में फिर धीरे धीरे पूरे भारत में बन गई और 1757 के पहले East India Company व्यापारिक कमपनी के रूप में आई थी जो भारत से कुछ कपड़ा खरीद के दूसरे देशों में बेचती थी और चीन से चाई लाकर भारत में बेचती थी यहाँ से उनका व्यापार शुरू हुआ था 1618 में तो किसी को भरोसा नहीं था सबसे पहला परिवरतन तो यह हुआ कि चाई बेचने वाली कोई कमपनी भारत की मालिक हो सकती है यह किसी भारतवासी को भरोसा नहीं था लेकिन यह भरोसे में इस्ट इंडिया कमपनी ने ऐसा कुछ खेल खेला इस देश में कि चाय बेचने वाली एक कमपनी भारत से कपड़ा खरीद कर दूसरे देशों में व्यापार करने वाली कमपनी इस देश की मालिक बन गई मालिक बनने के बाद फिर उन्होंने लूट मार की और लूट मार इतनी की कि दुनिया के किसी देश में इतिहास में इतनी लूट मार नहीं हुई जो भारत में हुई एक-एक इस्ट इंडिया कमपनी का अधिकारी इस देश में आता था करोणों करोणों रुपई की संपत्ति लूट के ले जाता था स्वामी जी बार बार कहते हैं इस वाक्य को आप हर लोगों के सामने कहिए रॉबर्ट कलाइब नाम का एक अंग्रे जदिकारी इस देश में 1757 के प्लासी के युद्ध के लिए आया और युद्ध जीतने के बाद 900 पानी के जहाज बरकर सूने, चांदी, हीरे, जभारात, मूती, माने, पन्ने जैसी बेशकीमती चीजन ले गया 900 जहाज, नाव नहीं जहाज नाव तो छोटी सी होती है जहाज बहुत बढ़ा होता है एक जहाज में कितना टन करीब 60-70 टन इतना बड़ा जहाज होता था उस जमाने में अब तो और भी बड़े होने लगए अब तो 200 टन, 300 टन, 400 टन के जहाज है इस्ट इंडिया कंपनी के जमाने में एक जहाज में 60-70 टन सामानाता था तो ऐसे 900 पानी के जहाज भरकर जिसमें सोना, चांदी, हीरे, जवारात, माने, पन्ने, मोती आदी थे एक जहाज में 60-70 टन और ऐसे 900 जहाज भरके एक अंग्रे जदिकारी लूट के ले गया जिसका नाम था मैकॉले मैकॉले ने इस देश को लूटा यहां से धन लेके गया फिर उसके बाद वारिन हेस्टिंग आया उसने लूटा, वो धन लेके गया फिर लिनलित को आया उसने लूटा, वो लेके गया फिर करजन आया, उसने लूटा, वो लेके गया फिर विलियम वेंटिंग आया उसने लूटा, वो लेके गया फिर डलहुजी आया उसने लूटा वो लेके गया ऐसे 84 बड़े अंग्रेज अधिकारी जो गवर्नर जर्नल की हैसियत के थे गवर्नर जर्नल का माने होता है राश्ट्रपती या प्रधान मंत्री इस हैसियत के 84 अंग्रेज अधिकारी लूटते रहे उसके नीचे हजारों दूसरे अंग्रेज अधिकारी लूटते रहे लाखों दूसरे अंग्रेज अधिकारी लूटते रहे ये लूट इतनी जबरजस्त थी पूरे देश में कि सारा देश कंगाल और भिकारी हो गया था घर घर में से अंग्रेज लूटते थे पैसा आपको एक जानकरी दूँ कि अंग्रेजों की लूट का तरीका क्या था वो एक चिठी बेजते थे किसी के भी ना मान लीजे आप रहते हैं हरिद्वार शहर में और थोड़े पैसे वाले आदमी हैं आपके पास अच्छा पैसा है अंग्रेजों की खुफिया पुलिस होती थी वो बताती थी कि किस के पास पैसा है अंग्रेजों ने खुफिया पुलिस बनाई थी उसका सबसे बड़ा काम ये था कि भारत वासियों में ये पता लगाना कि पैसा किस के पास है तो कोई एक अधिकारी ने खुफिया पुलिस वालों को आदेश दे दिया, हरिद्वार के आट-दस व्यापारियों का पता चला, उनके नाम पते अंग्रेजी सरकार के पास पहुँच गए, इस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से उनके घर में एक चिठ्थी आती थी, एक पत्र कर लेंगे, घर में आग लगा देंगे, तुमारी पत्ती के साथ बलातकार करेंगे, तुमारी बहन के साथ बलातकार करेंगे, इस तरह की चिठ्थी आती थी, मौकिक नहीं, लिखित चिठ्थी आती थी, जैसे आजकल के गुंडे मवाली लोग होते हैं ना, डौन लोग, व और उसके बाद फिर लूट मार शुरू होती थी तो जादातर लोग डर के मारे क्या करते थे जो इस्ट इंडिया कंपनी मांगे वो देते थे तो पहले वो लोगों से लूटते थे फिर राजाओं से लूटना शुरू किया एक इलाखे का राजा है उसको चिठी चली गई और उस चिठी के आधार पर राजाओं से करोणों रूपए तो ये लूट इतनी बड़े पैमाने पर चलती थी कि कि किसी भारतवासी को कलपना नहीं थी कि कभी ये लूट बंद हो जाएगी सारे भारतवासी लूटते थे सब बर्बाद हो रहे थे कलपना किसी को नहीं थी कि ये लूट एक दिन बंद हो जाएगी फिर इस्ट इंडिया कमपनी ने लूट के बाद एक दूसरा धंदा शुरू किया भारतवासीयों का धरम परिवरतन कराना शुरू किया जबरजस्ती हिंदूओं से इसाई बनाना शुरू किया इस्ट इंडिया कमपनी के जितने अधिकारी इस देश में काम करते थे सबी अधिकारियों को ये लिखित आदेश था कि छुट्टी के दिन रविवार को छुट्टी होती थी छुट्टी के दिन वो वाइबिल लेके एक एक महले में जाएंगे और जादा से जादा हिंदूओं को इसाई बनाएंगे तो ये दूसरा काम उनोंने शुरू कर रखा था धरम परिवरतन का तीसरा काम किसानों से जमीने च्छीनने का कर रखा था हिंदूस्तान के किसानों के पास अंग्रेजों के आने के पहले जमीने थी हर एक किसान के पास कम से कम 10 एकड़ लगबग 20 करोड किसान थे इस देश में और हर किसान के पास कम से कम 10 एकड़ जमीन होती थी तो ये जमीने चीनने के लिए अंग्रेज अदालतें लगाया करते थे डलोजी नाम का अंग्रेज था जो एक एक गाउं में जाके अदालत लगाता था और एक दिन में 25,000 किसानों से जमीने चीन लेता था और वो कानून बना रखा था लेंड एक्यूजीशन एक्ट उसके आधार पर ये जमीने चीनी जाती थी तो किसानों से जमीने चीन चीनते थे व्यापारियों से पैसा लूटते थे साधरन लोगों की मा, बेहन, बेटीयों के साथ बलातकार करते थे आम हिंदुस्तानियों को हिंदु से इसाई बनाया करते थे फिर हमारे उद्योगों को बरबाद करने के लिए टैक्स लगाया करते थे अंग्रेजों ने साड़े 300% तक सेंट्वल एक्साइज ड्यूटी लगाया था केंद्रिय उत्पाद कर भारत के उद्योगों पर लोकल टैक्स लगाये थे मिनिसिपल कॉर्पोरिशन का टैक्स फिर हाउस टैक्स ऐसे दसियों तरह के करून उने लगा रखे थे हर तरह से अंग्रेज इस देश को बरबाद करने में लगे हुए थे ऐसे अंग्रेजों के खिलाफ कोई बड़ा विद्रो होगा इस देश में कभी अंग्रेज हिंदुस्तान छोड़कर चले जाएंगे और ये लूट और खसोट बंद हो जाएगी इसका भरोसा भारतवासियों को नहीं था लेकिन एक आदमी को था करोणों भारतवासी निराशा में डूबे हुए थे और हर बार भगवान से एक ही प्रार्थना करते थे हे इश्वर इन अंग्रेजों को भारत से भगाओ या इनको भारत से हटाओ या इनको चंगुल से भारत को मुक्त करो करोणों भारतवासी प्रार्थना तो करते थे लेकिन भरोसा किसी को नहीं था कि ये अंग्रेज चले जाएंगे एक दिन एक भारतवासी था जबरजस्त क्रांते कारी उसको भरोसा था कि आज नहीं तो कल ये अंग्रेज छोड़ कर जाएंगे उस भारतवासी का नाम था नाना सहाब पेश्वा सुनाएं आप में नाना सहाब पेश्वा ये क्रांतिवीर था जिसको एक को इतना जबरजस्त भरोसा था कि अंग्रेज तो अभी चले जाएंगे अगर हम भारतवासी संगठित हो जाएं नाना साब पेश्वा के अगर आप भाशन सुनेंगे रोंग्टे खड़े हो जाएंगे आपके खून खौलेगा नाना साब पेश्वा जब भाशन दिया करते थे कहीं खड़े होकर तो इतिहास के दस्तावेजों में दर्द है कि लोगों की भुजाएं फड़कने लगती थे अठारे सो पचास के आसपास जब सारा देश निराशा के गर्त में डूबा हुआ था अंदकार में डूबा हुआ था किसी हिंदुस्तानी को ये कलपना नहीं थी कि अंग्रेज छोड़कर जाएंगे ये लूट हमारी बंद हो जाएगी भारत के प्रती जो दुराचार हो रहा ये खतम हो जाएगा एक हिंदुस्तानी ऐसा था जो दिया जलाए बैठा था उनका नाम था नाना सहाब पेश्वा बहुत छोटे से गाउं में रहने वाले व्यक्ति थे नाना सहाब पेश्वा गाउं का नाम मालूम है बिठूर यहां उत्तर प्रदेश के जो भाई बहन आये होंगे उनको मालूम है कानपुर नाम का एक बड़ा नगर है और कानपुर से मुश्किल से 24-25 किलो मीटर की दूरी पर एक छोटा सा गाउं है बिठूर 1850 के साल में बिठूर की आबादी मातर 20,000 के आसपास थी 20,000 की आबादी का कस्वा था गाउं भी नहीं कह सकते शहर भी नहीं कह सकते गाउं और शहर के बीच का एक कस्वा था तो 20,000 की आबादी के कस्वे में एक हिंदुस्तानी करांतिकारी नाना साब पेश्वा ये सपने देखा करता था कि आज भारत नहीं तो कल आजाद हो जाएगा, कल नहीं तो परसों आजाद हो जाएगा, अंग्रेजों को जाना ही पड़ेगा, बस देर इतनी है कि पूरे भारत में हमारा संगठन खड़ा हो जाए तो नाना साहब पेश्वा एक व्यक्ती ने संगठन की शुरुआत की कराना चाहता हूं, मुक्त कराना चाहता हूं, तो ज्यादा तर लोगों ने उनकी हसी उड़ाई थी, उनके साथ एक दूसरा आदमी आया, दूसरा करांतिकारी जो जुड़ा, उनका नाम था तात्या टोपे, एक से दो हो गए, अब नाना साहब पेश्वा के साथ जब तात पेश्वा गाउं गाउं निकल पड़े भाशन देने के लिए तात्या टोपे को साथ में लेकर, तो तीसरी एक करांतिकारी सदस्या उसमें और आगई, जहां सी किरानी लक्ष्वी वाई, तो पहले एक, फिर दो, फिर तीन, फिर जहां सी किरानी लक्ष्वी वाई साथ में और ऐसे करते करते एक क्रांतिकारी ने उम्मीद का दिया जलाया आशा की किरन लोगों को दिखाई अंग्रेजों को भगा देने का भरोसा लोगों को बताया तो संगठन खड़ा होने लगा और जानते हैं एक क्रांतिकारी का खड़ा किया हुआ संगठन पांच साल के अंदर लाखों करांतिकारियों का संगठन बन गया। 1850 से नाना साथ पेश्वा ने काम शुरू किया संगठन खड़ा करने का 1857 तक उनके संगठन में एक लाख से जादा लोग हो गए। और 1857 में अगले दो साल में तो 7 लाख 32 जार उनके करांतिकारी सैनिक तयार हो गए। 7.7 लाख करांतिकारी हो गए हैं माने उनका कैलकुलेशन यही था हर गाओं में लगवग एक करांतिकारी हर गाओं में उनका एक कारिकरता वैसा ही कैलकुलेशन करके संगठन बनाया और उनको लगा हो गया है तब उन्होंने हिंदुस्तान के उन राजाओं के साथ मिलना श और एक एक राजा जिसको अंग्रेजों ने कभी लूट के बरबाद किया था उन राजाओं को संगठन में शामिल करना शुरू किया तो राजाओं की सेना राजाओं का खजाना भी उनको मिलना शुरू हुआ और एक दिन ऐसा आया कि उनको लगा कि अब पूरे देश में करां और जहाँ जहाँ अंग्रेजों की छव्निया हैं, उन सब छव्नियों पर हम कभशा करेंगे. और अंग्रेजों के हठियार अपने कभशे में लेकर अंग्रेजों को वनी से मारेंगे और हिंदूस्तान से उनको खतम कर देगा. 31 मईए 1857 का दिन तै हो गया करांती का दिन तै हो गया सारे कारिकरताओं ने करांती की तैयारी शुरू करना हमारे देश में साड़े 300 जगे पर अंग्रेजों की चावनिया थी जैसे मेरट अंग्रेजों की बहुत बड़ी चावनी था ये अपने पड़ोस में रुड़की है न ये बहुत बड़ी चावनी था अंग्रेजों की मेरट था रुड़की था फिर दिल्ली था फिर बरेली था फिर शाहजापूर था फिर रामपूर था फिर उदर अलीगड था फिर एटा था इटावा था ऐसे साड़े तीन सो इस्थानों पर अंग्रेजों की चावनिया थी और नाना साब पेश्वा ने इतनी जबरजस्ती योजना बनाई थी कि जहां जहां अंग्रेजों की चावनिया हैं वहीं पर सैनिक क्रांतिकारी सैनिक उनको बुला करते थे जो क्रांतिकारी नाना साथ पेश्वा के संगटन में काम करते थे तो भारत के क्रांतिकारी हर उन इस्थानों पर संगठित होंगे जहां अंग्रेजों की छावनिया है और 31 मई को एक साथ बगावत करेंगे लेकिन उसमें एक छोटी सी गड़बड हो गई कि तारीक तैव हुई थी 31 मई 1857 ये मेरट के लोगों ने कुछ जल्दवाजी कर दी और जो काम 31 मई को शुरू होना था वो 10 मई को ही चालू कर दिया मेरट वाले थोड़े जादा उबाल वाले लोग है ये जो इलाका है न मेरट मुझफर नगर ये जाट जाती समू का इलाका है और जाट जाती समू के बारे में अंग्रेज खुद मानते हैं बहुत पराक्रमी बहुत बीर जाटों के बारे में अंग्रेजों की संसद में जब बहस होती थी तो अंग्रेज कहा करते थे एक जाट दस अंग्रेजों के बरहबर है तो ये जाट समू जाती जाट जाती का इलाका है मेरट तो ये लोग थोड़े उतावले हो गए इनका खून जादा उबल गया इनके खून पर इनका कंट्रोल नहीं रहा दस मई कोई सारा खेल इनों ने शुरू कर दिया और दस मई की शाम पाँच बजे अंग्रेजों की पूरी छावनी को आग लगा दी इनों मेरट और करांती की शुरुआत हो गई गुसा किस बात पे आया मेरट के नागरिकों को अंग्रेजों की छावनियां जला देने का इतना गुसा कहां से पैदा हो गया गुसा पैदा हुआ मंगल पांडे को अंग्रेजों ने फांसी दे दी थी आठ अप्रेल सोरी गलब आठ मई 1857 को अंग्रेजों ने मंगल पांडे को फांसी दे दी थी बैरकपुर में और वो खबर 10 मई 1857 को मेरट तक पहुँच गई और वो खबर पर गुस्सा आया और अंग्रेजों ने मंगल पांडे को फांसी क्यों दी थी आप सबी जानते हैं मंगल पांडे एक क्रांतिवीर नौजवान थे आरे समाजी व्यक्ति थे आरे समाज का प्रभाव उनके उपर बहुत जादा था गाय को माता मान कर काम करने वाले व्यक्ति थे उनको ये पता चला कि अंग्रेजों की सरकार जो कार्तूस देती है बंदूप में चलाने के लिए उसमें गाय की चर्वी लगी रहती है बस मंगल पांडे को गुस्सा आ गया और मंगल पांडे अंग्रेजों की सेना में सेनिक के रूप में काम करते थे तो उन्होंने एक अंग्रेज अदिकारी को पूछा उसका नाम था मेजर हीूसन मंगल पांडे ने पूछा कि क्या गा अधिकारियों ने मंगल पांडी को अरेस्ट कर लिया और मंगल पांडी के ऊपर फिर मुकदमा चला जब तक मंगल पांडे पर मुकदमा चला 7-8 दिन उनकी सेना की मने जिस छावनी में वो काम करते थे उसमें सेकुडों सैनिक थे किसी को भरोसा नहीं था कि कोई करांती होने जा रही है। गया मंगल पांडे को कोई हिंदुस्तानी ने खफांसी नहीं दी एक भी हिंदुस्तानी जल्ला तैयार नहीं हुआ फांसी देने के लिए सब ने बना कर दिया सबका एकी बात था कहना कि अगर हम मंगल पांडे की जगे होते तो हम भी यही करते उन्होंने मेजर हुशन को गो फासी हुई तो देखो चमतकार क्या हुआ फासी होने के तीन घंटे में सबेरे छे बजे फासी हुई है मंगल पांडे को आठ मई को और लगबग नौ से दस बजे उनकी प्लाटून में ग्यारे सो हिंदुस्तानी सेनिकों ने बगावत कर दी मने एक मंगल पांडे के फासी पे चड़ते ही ग्यारे सो मंगल पांडे पैदा हो गए उसी प्लाटून में और ग्यारे सो भारतवासी सेनिकों ने उसी ख़ण नौकरी छोड़ दी नौकरी छोड़कर अंग्रेजों ने उनसे का कि भाग जाओ यहां से तो उनने का हम भागेंगे नहीं अब आपको भगाएंगे यहां से अंग्रेज अधिकारियों ने ऐसे ही बोल दिया भाग जाओ यहां से अब तुमने नौकरी तो छोड़ी दी है तो उन सैनिकों का जबाब था भागेंगे नहीं आपको भगाएंगे तो वो 11 सैनिक जुलूस बनाते बनाते पहुँचे गंगा नदी के किनारे गंगा वहां से एक 24 मिल की दूरी पर है जहां ये हुआ सारा वाक्या पैदल चलते हुए गंगा के किनारे गए हाथ में गंगा जल उठाया और कसम खाई कि अब हम इन अंग्रेजों को रहने नहीं देंगे ऐसे ही मारेंगे जैसे मंगल पांडे ने मेजर हूसन को मारा है फिर क्या हुआ पांच-पांच की टुकडियां बनी और टुकडियों में तै किया गया कि आप एक दिशा में आप एक दिशा में ग्यारे सो बारे सो सेनिकों ने पांच पांच की टुकडियां बनाई और फैल गए पूरे भारत में और गाओं गाओं गली गली नगर नगर एक सिधान्त उन्होंने अपनाया वॉक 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 एंड टॉक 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 एक एक गाउं में जाना एक एक गली में जाना लोगों को कहानी सुनाना लोगों को बताना इन ग्यारे सो क्रांतिकारियों ने जो काम किया है वो इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज होने वाला काम है आपको मालूम है उस जमाने में टेलीफोन नहीं था उस जमाने में वाइरलेस नहीं था उस जमाने में टेलीविजन नहीं था उस जमाने में रेडियो नहीं था उस जमाने में तो ये माइक्रोफोन नहीं था मैं माइक्रोफोन का इस्तेमाल करके आप तीन हजार भाई बहनों से बात कर रहा हूँ उस जमाने में तो गला फाल फाल के चिलाना पड़ता था और उसी से बात करनी पड़ती मोटरकार नहीं थी हवाई जहाज नहीं था रेल नहीं थी आने जाने के सादन नहीं थे या तो बेल गाड़ी पर चलो, या घोड़े गाड़ी पर चलो, या उंट गाड़ी पर चलो, या पैदल चलो, साधन कोई नहीं थे, तब ये 1100 करानतिकारी बेरकपुर से निकले, और गाओं गाओं फैल गए, उन्हों ने जो मशाल जलाई, उन में से करानतिकारीों की बाते सुन सुन कर लोगों में गुस्सा पैदा हुआ, मेरट में ये जानकारी जब पहुँची, दो दिन के अंदर ये जानकारी मेरट तक पहुँच गई, तो मेरट वालों में जरा जल्दी उबाल आ गया, वैसे तो 31 मही तैह हुई थी, लेकिन 10 मही को ही करानतिकी शुरुआत क गया अंग्रेजों की गुलामी से, आप कल्पना कर सकते हैं, हजारों अंग्रेजों का मेरट के नागरिकों ने कतले आम कर दिये, एक दो नहीं हजारों का, अंग्रेज अधिकारी जो पुरुष होते थे, उनको जिस आदमी को मिला उसी ने मारा, मेरट के किसी एक नागरिक के हाथ में छोटा सा छुरा है उसी को भूख के अंग्रेज को मार दिया महिलाओं के हाथ में वो होती थी हसिया कहते हैं जिससे आप फसल काट दें हसियों से गले काटे अंग्रेज अधिकारी लोग निकल पड़े सडकों पर हसिया लेकर फावडा लेकर कुलहाडी लेकर अपने अपने जो भी हत्यार थे एक बेलचा होता सडक खोदने का ले लेके निकले जो अंग्रेज मिला उसी को खतम किया लेकिन एक बात उन सब करांतिकारीों की तारीफ में कहनी पड़ेगी कि एक भी अंग्रेज अधिकारी की पत्नी को, बेटी को, मा को, बेहन को उन्होंने छुआ भी नहीं एक भी अंग्रेज अधिकारी की मा, बेहन, बेटी को हाथ नहीं लगाया जो अंग्रेज अधिकारीों की माहा, बेहन, बेटियां होती थी उनको बाइज़त घोड़ा गाड़ी में बिठा कर दिल्ली रवाना किया और दिल्ली से फिर उनको दूसरे दूसरे इस्थानों पर रवाना करके लंदन भेज दिया और आपको सुनकर हैरानी होगी कि कई अंग्रेज अधिकारी मारे गए तो उनकी पत्निया रोते हुए कहती थी कि हमारे पास तो वापस जाने के लिए पैसे नहीं है लंदन कैसे जाएंगे किराई का पैसा नहीं है तो मेरट के नागरिकों ने चंदा इकठा करके उन धरम पत्नियों को लंदन पहुचाने की विवस्था बाने करांती भी की तो पूरे आदर्श के साथ हमारा आदर्श क्या है माताओं को बहनों को छेड़ना नहीं छूना नहीं वो मेरी हो या किसी दूसरे की हो हमारे भारत में युदद के भी नियम बनाए है दुनिया में ये अधवुद देश है जो युद लड़ने के भी नियम बनाता है आपको मालूम है दुनिया में एक कहावत चलती है बहुत खराब कहावत है लेकिन चलती है अंगरेजों की दीगई कहावत है everything is fair in war and love कहते हैं कि ना प्रेम में और युद्ध में हर चीज जायज है लेकिन हिंदुस्तानी इसको नहीं मानते हिंदुस्तानी कहते हैं युद्ध भी सिद्धानतों के साथ होता है प्रेम भी सिद्धानतों के साथ होता है युद्ध भी सिद्धानतों के साथ होता है तो अंग्रेजों से हमारी दुश्मनी थी वैर था उन अंग्रेजों से जिनोंने भारत को बरबाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी उन अंग्रेजों से हमारा युद्ध था जिन्हों ने भारत की लाखों माताओं बहन बेटियों से बलातकार किये आपको कल्पना नहीं है कुछ दस्तावेज इतने खतरनाक हैं जो खून के आशुर उलाते हैं एक दस्तावेज है हमारे पास जो ये बताता है कि अंग्रेज कोई अधिकारी किसी भारत की मा, बेहन, बेटी से बलातकार करता था तो पहले उसको बेज़ज़त करता था, बेहन और बेटी को नंगा किया जाता था फिर बेहन और बेटी का जो इस्तन होता है उसको लोहे के चिम्टे से तब तक दबाया जाता था जब तक उसमें से खून ना निकले फिर उस माँ बेहन बेटी से बलातकार अंग्रेज किया करते थे ऐसे हैवानियत वाले अंग्रेज थे लेकिन उन अंग्रेजों के खिलाफ भी भारत के करांतिकारियों ने एक सिध्धानत अपनाया कि उनकी माताओं बेहन बेटियों को छुआ भी नहीं पूरे युद्ध में अंग्रेज अधिकारियों का खतले आम हुआ किसी अंग्रेजी बेहन बेटी और मां का कतले आम नहीं हुआ किसी को छुआ भी नहीं मेरट आजाद हो गया डेर दिन में फिर उसके बाद मेरट से करांतिकारी चले घोड़े पर और पैदल और दिल्ली पहुँच गए 70 किलो मीटर की दूरी है एक 24 घंटे में दूरी तै हो गई दिल्ली पह चुरू हो गया और 15 माई तक पूरी दिल्ली आजाद हो गई अंग्रेजों की गुलामी से फिर दिल्ली से निकले करांतिकारियों की एक टीम और बरेली गई एक शाजापूर निकली एक अड़ीगड की तरफ निकली अलीगड एटाई टावा होते हुए कानपूर में ये का आधा महिना और बहुत अधिक तो चार महिने मानलो एक सितंबर 1857 तक हिंदुस्तान की साड़े 356 जो अंग्रेजों की गुलाम थी वो पूरी तरह से आजाद हो गई इस पूरी कहानी में जो सबसे महत्तु की बात रेखांकित करने की है वो एक कि भारत में 1850 तक किसी हिंदुस्तानी को कलपना नहीं थी कि ये देश आजाद हो जाएगा अंग्रेज चले जाएंगे अंग्रेज मारे जाएंगे कोई इतनी बड़ी बगावत कभी हो सकती है इतना बड़ा संगठन खड़ा हो सकता है आपको कलपना है साड़े 356 जब लड़ाई हुई होगी तो कितने हिंदुस्तानियों ने भाग लिया मैं ये एक आंकड़े के लिए 18 साल काम करता रहा कि कुल कितने हिंदुस्तानियों ने 1857 की लड़ाई में भाग लिया एक इतिहासकार कहते हैं लाखों में कोई इतिहासकार कुछ कोई कितिहासकार एग्जेक्ट संख्या मुझे लगती थी कि पता होनी चाहिए 18 साल लगे हुए मेरे गुरू थे प्रोफेसर धरमपाल इतिहास के बहुत बड़े जानकार उनकी मदद से और उनके कुछ साथियों की मदद से पता चला चार करोड बीस लाख से ज़्यादा भारतवासियों ने अंग्रेजों के सामने आमने सामने का युद्ध किया 3870 तीन सो पचास स्थानों पर युद्ध हुआ हजारों लाखें तलवारें इस्तेमाल हुई बंदूकें इस्तेमाल हुई बूला बारूद इस्तेमाल हुआ तो आप जड़ा दूसरे तरफ से कलपना करिए कि कितना बड़ा ये संग्राम रहा होगा 350 इस्थानों पर 4 करोड 20 लाख हिंदुस्तानी लड़ रहे हैं अंग्रेजों से बंदूकें और तलवारें एक एक तलवार अगर एक एक हिंदुस्तानी के हाथ में रही हो तो 4 करोड 20 लाख तलवारें रही होंगी इतनी तलवारें बनाई किसने और इतना लोहा और स्टील आया कहां से फिर ये खोजने के लिए जब निकला में तो पता चला अपने देश में एक बंजारा जाती समू है आप समझते हैं बंजारा बंजारा ये सड़क के किनारे जो अपनी गाड़ी लगा के रहना शुरू कर देते हैं घर नहीं बनाते कभी लुहार वो कारी गरी में लुहार हैं और जाती में बंजारा कहलाते हैं ये अपना घर नहीं बनाते क्यों? वो कहते हैं कि हमारे राजा ने कभी अपना घर नहीं बनाया तो हम क्यों बनाएं? और वो अपना राजा किसको मानते हैं? महरणा प्रताप को महरणा प्रताप के वंशज मानते हैं अपने को वो कोई छोटे लोग नहीं है छोटी जाती नहीं है बहुत उची जाती है हमारे देश में कोई जाती छोटी जाती नहीं है सब उची जाती आए तो वो कहते हैं हम तो लोग जो हर बड़े शहर में गाउं के बाहर आप देखेंगे अक्सर किसी भी शहर में जब आप गुसेंगे तो शहर के बाहर इनके आपको वो एक केंडरिस्थान नजर आएंगे एक दो गाड़ी खड़ी होगी वहाँ पर बच्चे खेलते होंगे वहीं पर उनकी एक भट्टी होगी जिसमें लोहा गलाते हैं ये बंजारा समाज को बहुत बड़ी महारत हासिल है लोहा गलाने की लोहा गलाना समझते हैं कच्चा लोहा उसको स्टील बनाना फौलाद बनाना तो ये आग की मदद से होता है तो लोहा गला कर स्टील बना के तलवार देने का काम ये बंजारा जाती कि लोगों ने किया था भारत के चार करोड़ बीस लाक क्रांतिकारियों को बंदुकें बनी तो बंदुकों की आगे की नाल तो लोहे की है पीछे का लकड़ी का है तो कुमारों ने काम किया नाल बनाने का और लकडी का काम करने वालों ने बट बनाई उसकी तो लाखों वो लोग कारीगर थे कितने करोड मीटरिक टन लोहा गला होगा मैं यही सोच कर रोमान्चित हो जाता हूँ 1857 में आज तो हम लाखों मीटरिक टन लोहा बनाते हैं इस देश में 1857 में लाखों मीटरिक टन लोहा गलाया गया होगा तब भाले बने होंगे, तब तलवारें बनी होंगी, तब बर्ची बनी होंगी, तब करपान बनी होंगी तब छुरे बने होंगे, हैसिय बने होंगे और फिर अंतमे बंदूखों की नाल बनी होगे माने क्या है? पूरा समाज इस करांती में शामिल था और दस्तावेज बताते हैं कि गोला बारूद बनाने का काम इस्तरियां करती थी कानपुर में बहुत बड़ा केंद्र था और आपको सुनकर ये बात घर्व होना चाहिए कि कानपुर में गोला बारूद बनाने का जो सबसे बड़ा केंद्र था जहां से गोला बारूद बनाकर नानसाप पेश्वा को तात्यां टोपे को दिया जाता था जहां से गोला बारूद बनाकर जहासी रानी लक्षमभाई को सप्लाई किया जाता था वो केंद्र को चलाने वाली एक महिला थी एक मा थी, एक बेटी थी और वो महिला ऐसी थी जो अपने शरीर से वैश्यावरती का काम करती थी लेकिन उस कारे से जितने पैसे उसको मिलते थे वो सब करांतिकारियों के गोला बारूद बनाने के लिए उप्योग किया करते माने आप कल्पना करो इस देश की करांती के लिए, इस देश की आजादी के लिए इस देश के प्रतम स्वादीनिता संग्राम के लिए वैश्याओं ने अपना शरीर बेच कर पैसा कमाया है और इस देश की क्रांती में लगाया है कितना पवित्र रहा होगा वो पैसा वो केंदर चलाती थी और ऐसे सेकड़ों केंदर कानपूर में थे उनकी वो हैड थी एक केंदर से दूसरे केंदर को कच्चा माल पहुचाना और दूसरे केंदर से तीसरे को कच्चा माल पहुचाना आपको एक जानकारी दूँ गोला बारूद उसी केमिकल से बनता है वो वेश्या तो पहले से रही होगी लेकिन उसने देखा कि देश के आदादी का संग्राम हो रहा है तो यदि मैं जिस काम को कर रही हूं मेरा सम्मान तो चाहे खतम हो गया हो लेकिन देश का स्वाभिमान यदि बसता है तो मैं उसी काम को करते वे मेरा तो सम्मान खतम हो गया लेकिन देश का सौविमान न मिटे इसके लिए अपने आहुती दी तो ये एक बहुत बड़ा उधार ऐसे बहुत सेकडों केंदर थे जो बैरकपुर में, कलकत्ता में, कानपुर में, लखनव में, इलहाबाद में, वारंडसी में, बरेली में, शाजांपुर में जितने उत्तर भारत के बड़े नाम आप जानते हैं, मद्ध भारत के सब जगे चलते थे, गोला बारूद बनाने का काम महिलाओं के जिम्में, सैनिकों तक पहुँचाने का काम बच्चों के जिम्में, और पुरुशों का काम अंग्रेजों से लड़ने का, माने समाज का एक एक वर्ग शामिल था, क्या इस्तरी, क्या पुरुश, क्या बच्चे, क्या बुजर्ग, और ये करांती इतनी जवर्जस्त हुई, कि मात्र चार महिने में, पूरे हिंदुस्तान से देड़ सो साल पुराना अंग्रेजों का साशन उखाड फेक दिया, इस करांती ने, मैं ब कुछ नहीं पाता था, तब एक करांती वीर व्यक्ति नाना साथ पेश्वा ने, संगठन का सपना देखा, और संगठन की ताकत पर उसको पूरा कर दिया, अब आप ये पूछ सकते हैं, कि फिर हम अंग्रेजों के उननीस सो सेंतालीस तक गुलाम कैसे रहे, एक सितंबर 1857 तक हम आज़ाद हो गए, फिर भारत के कुछ गदार राजाओं ने अंग्रेजों की मदद करके करांतिकारियों को मरवाया, और उसके बाद फिर हम दुबारा गुलाम हो गए, एक बार तो हम आज़ाद हो गए, दुबारा फिर गुलाम हो गए, और उन, जहे, कितने करांति करीब 7,32,000 का कतले आम हुआ अंग्रेज दुबारा से वापस आ गए भारत के राजाओं की मदद से सेना मिल गई उनको पैसे मिल गई हत्यार मिल गया गोला बारूद मिल गया उसकी मदद से अंग्रेजों ने हमला किया और पहला हमला अंग्रेजों ने बिठूर पर ही किया जब अंग्रेज वापस आये तब बिठूर 24,000 की आबादी का कस्वा था अंग्रेजों ने पूरे कस्वे को खतम कर दिया तीन महिने के बच्चे को बॉल और फुट वॉल की तरह सोचाल कर गोलिया मारी और 90 साल के बुजरगों को नीम के पेड़ से फासी पे लटकाके गोलिया मारी अंग्रेजों 24,000 लोगों का बिठूर में कतले आम हुआ एक इस्थान पूरा शहर जो है नर हीन नारी हीन हो गया एक भी नर और नारी नहीं बचा पूरे शहर में ऐसा अंग्रेजों ने किया एक सितंबर 1857 के बार फिर उन्होंने यही कतले आम लखनव में किया फिर इलाबाद में किया फिर वारानसी में किया और धीरे धीरे सारे देश में जहां जहां करांतिकारियों ने अंग्रेजों को खतम किया था अंग्रेजों की सरकार खतम की थी, वहीं पे फिर वापस कबजा कर लिया, और फिर अम अंग्रेजों के गुलाम हो गए, और फिर गर्तों में अंदकार में डूब गए, और फिर ऐसे अंदकार में डूबे, कि 90 साल लगे हमको दुबारा खड़े होने में, और 1942 में फिर वैसा ही मनजर पैदा हुआ, जैसा 1857 में हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन के समय, जब महात्मा गांदी इस देश को नितरत दे रहे थे, 1942 की कहानी मुझे बहुत सारे बुजर्ग लोग सुनाते हैं, जो अभी भी जीवित हैं, वो कहतें, 1942 में हमें भी अंदाजा नहीं था, कि अंग्रेज भारत छोड़ कर भाग जाएंगे, कोई नहीं मानता था, उनको लगता था कि 1857 में एक बार भागे दुबारा आ गए, तो अब 1942 में क्या जाएंगे, लेकिन 1942 में कई करांतिकारियों को ये लगता था, कि अंग्रेज जाएंगे, भारत आजाद होगा, और इस देश में आजादी की सुबह आएगी, उन करांतिकारियों ने अपना होसला नहीं छोड़ा, और अपनी हिम्मत नहीं छोड़ी, उन्हीं में से महात्मा गांदी एक थे, सरदार बल्लब भाई पटेल एक थे, अच्चुच पटवरधन एक थे, अरुना आसफ अली एक थी, फिर उसके बाद राम मनोर लोहिया एक थे, जैपरकाश नराइन एक थे, ये सब करांतिवीर थे, 1922 के अंदोलन में, और ये हर दिन एक ही बात कहते थे, अंग्रेज जाएंगे, भारत आज़ाद होगा, लेकिन करोडों भारत वासी मानते थे, अंग्रेज कभी नहीं जाएंगे, देश कभी आज़ाद नहीं होगा, और बात में आप जानते हैं, 1947 में अंग्रेज गए, और भारत आज़ाद हुआ, ये दो कहानियां ये समझाने के लिए हैं, कि परिवर्तन होता है, एक आदमी भी अगर खड़ा हो जाए, पूरे देश में, कोई विचार की शक्ती लेकर, तो परिवर्तन होता है, एक दूसरी कहाने सुनाता, भारत आज़ाद हो गया, आज़ादी के बाद इस देश में वो सब नहीं हुआ, जिसकी कलपना हमारे करांतिकारियों ने की थे, आज़ादी के बाद फिर ब्रश्चाचार शुरू हो गया, लूट मारी शुरू हो गई, अंग्रेजों के बनाए हुए कानून वैसे के वैसे ही इस देश पर लद गए, अंग्रेजों की सिख्षा व्यवस्था, अंग्रेजों की कानून व्यवस्था, नियाय व्यवस्था, अर्थ व्यवस्था, प्रसाशनिक व्यवस्था, सब अंग्रेजों की लद गई तो फिर भारतवासियों को निराशा हुई और उस निराशा में फिर एक क्रांतिवीर भारतवासी निकला जिसने फिर हिंदुस्तान को संगठित किया और उनका नाम था शरी जैप्रकाश नराहें आप मैंसे कई लोगों ने शायद जेपी को देखा होगा मैंने तो कभी देखा नहीं सिर्फ उनको पढ़ा है आपने तो देखा होगा जेपी 1975 के साल में अकेले क्रांतिवीर भारतवासी थे जिनको ये दिमाख में बात आई थी कि इस देश को फिर संगठित करना है और इस देश से भ्रष्टाचार को उनका पहला मुद्दा था भ्रष्टाचार को खतम करना है कारेंड क्या था 1975 तक इस देश में श्रीमती इंद्रा गांदी की सरकार चलती थी और श्रीमती इंद्रा गांदी ये कहा करती थी ब्रश्टाचार तो शिष्टाचार है आपको मालूम है श्रीमती गांदी का ये पब्लिक स्टेटमेंट है ब्रश्टाचार तो शिष्टाचार है बिना ब्रश्टाचार के तो लोकतंत्र चल नहीं सकता एक बार तो यहां तक क या जाम हो जाएगा तो श्रीमती गांदी ने ब्रष्टा-चार को शिष्टा-चार में बदल दिया और मैं इस बात को एक वाकि में कहता हूँ कि ब्रष्टा-चार को संस्थागत रूप उसी जमाने में मिला institutionalization हुआ corruption का तो जेपी को बहुत गुस्ता था और जेपी अकेले करांतिवीर थे उस दौर में जिनको दिखता था कि ये भ्रष्टा चार भी खतम होगा तो जेपी को लोग कहा करते थे जेपी आपका दिमाग खराब हुआ है ये श्रीमती इंद्रा गांदी जिसकी सत्ता कोई हिला नहीं सकता जिसकी कुर्सी को कोई डिगा नहीं सकता और कल्पना में किसी हिंदुस्तानी के नहीं है कि ये कभी महिला कुर्सी से नीचे उतर भी सकती है आप बोलते हो इसकी सरकार गिर जाएगी सत्ता परिवर्तन हो जाएगा व्यवस्ता परिवर्तन हो जाएगा तो जेपी कहते थे मैं देख रहा हूँ आपको नहीं दिखाई देता है मेरी आखें आपसे 20 साल आगे का देखती है और जेप्रकाश जी ने संगठन बनाना शुरू किया वो अकेले आदमी निकले संगठन खड़ा करने के लिए संगठन किस काम के लिए ब्रश्टाचार खतम करना है आर्थिक असमानता खतम करनी है जो डिस्पैरिटी है ना एक आदमी को हिंदुस्तान में 20 रुपए भी नहीं है एक दिन में कमाने के लिए और एक एक आदमी एक दिन में 20 रुपए एक एक मिनट में 20 रुपए कमा रहा तो ये आर्थिक असमानता जेपी को बरदाश्त नहीं होती थी तो उन्होंने का ये आर्थिक असमानता खतम होनी चाहिए ब्रश्टाचार खतम होना चाहिए सामा जी क्नियाय मिलना चाहिए सिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन ऐसे साथ मुद्दे लेकर जेपी निकले जिसको उन्होंने कहा था सब्त करांती गाउं गाउं निकले एक जमाने में जेपी जब ये बातें लोगों को कहा करते थे तो 4-6-10 लोग सुनने वाले हुआ करते थे तो जेपी के नसती की लोग उनको कहा करते थे जेपी 4-6-10 लोग आपको सुनने के लिए आते हैं और आप कहते हैं इस देश में करांती हो जाएगी कौन करेगा तो जेपी कहते थे धीरज रखो धैरे रखो मैं जो कह रहा हूँ तुम वो करते चलो फिर तुम देखना एक दिन ऐसा आया कि जिस शहर में जेपी को सुनने के लिए आट दस लोग जमा होते थे उसी शहर में दो साल में इतना परिवर्तन हुआ कि जेपी को सुनने के लिए साड़े तीन लाख लोग जमा हुए पटना में जेपी का भाशन हुआ साड़े तीन लाख लोग पटना के गांधी मैदान पर गांधी मैदान की ताकत नहीं है इतनी कैपेसिटी नहीं है कि साड़े तीन लाख लोगों को समा सके पेड़ों पे लोग खड़े हैं छत्तों पर लोग खड़े हैं जहां जिसको जगे मिली और वहां खड़े हैं और जेपी का भाशन लोगों ने रैप्ट अटेंशन से सुना था रैप्ट अटेंशन माने सुई गिरा दो तो सुई की आवाज हो जाए इतनी शांती से साड़े तीन घंटे उन्होंने बोला था और दिल खोल के बोला था करप्शन के खिलाफ सामाजी का नियाए के खिलाफ आर्थिका समानता के खिलाफ और वो जो रैली हुई है जेपी की उसने इतिहास बना दिया फिर एक एक शहर में रैलियां होना शुरू हुई बनारस में हुई फिर इलाबाद में हुई दिल्ली तक आते आते तो जेपी की ये इस्थिती हो गई कि दिल्ली में दस लाख लोग जमा हैं जेपी को सुनने के लिए जिस दिल्ली में दस आत्मी जेपी को सुनने के लिए कभी तयार नहीं होते थे और फिर दीरे संगटन बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया और धाई साल में मातर धाई साल में उस संगटन की ताकत इतनी बड़ी हो गई कि शुरिमती इंद्रागांदी को इमरजैंसी लगानी पड़ी J.P. को गिरफतार करना पड़ा और इतना अत्याचार हुआ पूरे देश के लोगों पर जिसने कभी जिन्दगी में कोई अपराद नहीं किया उनको जेलों में ठूस दिया गया यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले प्रोफेसर्स के ऊपर यह आरोफ लगाए गए कि विजली का तार काट रहे थे इसलिए उनको जेल के अंदर डालो ऐसे ऐसे आरोफ लगा कर हजानों लोगों को इंद्रिया गांदी ने बंकरा दिया इमर्जेंसी में फिर पूरा देश खड़ा हो गया हमारे देश के बारे में मैं यह एक बात कहता हूँ कि यह भारत सोय हुए हाती की तरह से है जब तक सोता रहता सोता रहता कभी इसको किसी ने सुई चुबो दी या पिंग चुबो दी तो ऐसा चिंगाड कर खड़ा होता है जैसे मदमस्त हाती जेपी ने सुई चुबोई, पिंग चुबोई, पूरा देश खड़ा हो गया आपको कलपना नहीं होगी, लाखों विद्धियार्थियों ने अपने केरियर छोड़ दिये स्कूल छोड़ दिये, कॉलिच छोड़ दिया IAS अधिकारियों ने नौकरी को लात मार दी, IPS अधिकारियों ने नौकरी को लात मार दी, IARS अधिकारियों ने नौकरियों को लात मार दी और जैप्रकाश जी के साथ शामिल हो गए, और सांधोलन ने पूरे देश को हिला दिया और श्रीमती इंद्रा गांदी जिनकी सरकार को कोई हिला नहीं सकता था जेपी ने उनको कुरसी से उतार दिया और श्रीमती इंद्रा गांदी की जमानत जब्थ हुई थी जो लाखों वोट के अंतर से जिस कॉंस्टिट्वेंसी से जीतती थी वहाँ श्रीमती गांदी की जमानत जबतुई थी और एक ऐसे आदमी ने हराया था उनको जिनका नाम कोई नहीं जानता इस देश राज नराएन राज नराएन की विशेश्टा ये थी कि पूरे चुनाओं में एक दिन भी चुनाओं प्रचार के लिए नहीं गए और इंद्रा गांदी की जमानत खतम कर देओ तो वो राज नराएन का प्रताप नहीं था जैप्रकाश नराएन का प्रताप था और इमर्जेंसी की चुबं थी लोगों के दिल में और देश में परिवर्तन हुआ श्रीमती गांदी की सरकार गिरी दुर्भागी उस समय देश का क्या हुआ कि जब ये सरकार गिर गई और नई सरकार आ गई तो उस नई सरकार में वो ही सब पुराने लोग आ गए जिनके खिलाब भरष्टाचार का आंदोलन शुरू हुआ था ये ही बड़ी गड़बड हो गई हमारे राजनी थे कि तो बहुत चालाक और होशयार है न जब उन्होंने देखा कि जेपी की हवा चल रही है और सब कुछ इनी की तरफ आने वाला है तो इंद्रा गांदी के जहाज से कूद कूद कर जेपी के जहाज में आके बैठ गए सब ने इंद्रा गांदी का साथ छोड़ दिया और आगे आगे आके बैठ गए ये तो थोड़े ज़्यादा दम वाले लोग होते हैं न तो नए लोगों को पीछे कर दिया खुझ आगे स्थापित हो गए और तब तक जेपी बीमार हो गए उनकी किड्नी फेल हो गई थी उनक प्रयोग हुआ था वो एक तरह से असफल हो गया लेकिन परिवर्तन हुआ जेपी न जो सपना देखा था कि मैं इनकी चूल तो हिलाई दूंगा जो करफशन के आधार पर खड़ी हुए वो करी दिया उन्होंने तो मेरे कहने का मतलब ये है कि भारत के इतिहास में अगर है संगठन खड़ा किया है लाकों करोड़ों लोग फिर उसके साथ जुड़े हैं और परिवर्तन हुआ है तो स्वामी जी जो आज ये कह रहा है ना उनको दिखता है हम लोगों को तो कम दिखता है लेकिन स्वामी जी को जादा दिखता है अगले 20 साल का उनको दिख रहा है 25 साल का दिख रहा है 50 साल का दिख रहा है स्वामी जी अक्सर मुझे ये कहते है जब मैं उनके साथ अकेले में होता हूँ कि कुछ बड़ा तो होने वाला है और कोई जल जला तो आने वाला है ये आज आज आपको नहीं दिखता मुझे नहीं दिखता हमको नहीं देखता क्योंकि हमारी द्रश्टी छोटी है हम उतना दूर तक नहीं देख पाते हैं जो विजनरी होता है ना द्रश्टी करता जिसको कहते हैं वो दूर की देखता है हम तो सैनिक हैं सिनापती है वो दूर की देखता है तो स्वामी जी को दिख रहा है कि कोई बड़ा जल जला तो आने ही वाला है और जादा दिन नहीं दो चार साल में ही आने वाला है जैसे कभी नाना साहब पेश्वा को दिखा कि आजदी तो आने ही वाली है अंग्रेज तो जाने ही वाले है जैसे कभी आज़ बरम पूजिने स्वामी जी को दिख रहा है ब्रश्टा चार तो हटने ही वाला है जैसा कभी महात्मा गांधी को 42 में दिखा कि अंग्रेज तो जाने ही वाले है आजादी तो आने ही वाली है वैसे ही आज परंपूजिनी स्वामी जी को दिख रहा है कि ये व्यवस्था तो बदलने वाली ही है नई आजादी तो आनी वाली ही है नई व्यवस्था तो आने वाली ही मैं भारत के बाहर की एक दो कहानिया और सुना के मेरा व्याख्यान खतम करूँगा ये तो भारत की बात हुई भारत के बाहर की एक कहानी सुनाता हूँ अमेरिका की आपको मालूम है ये अमेरिका कैसे बना है ये अमेरिका बना आपने इतिहास में एक नाम सुना होगा कोलम्बस सुना है बस वो एक खतरनाक नाम है जिसने इस अमेरिका को बसा दे भारत वाली करांति के बारे में एक बात और बता देता हूं लेकिन जो भूल मेरट ने की वो तुमको नहीं करनी है उतावला नहीं होना है जल्दबाजी नहीं करनी है पागलपन नहीं के दिखाना है और आजादी आने के बाद भी ऐसे लोगों को अपने भीतर सामिन नहीं करना है जो जैप्रकास जी के हां सामिल हो गए व्यवस्था परिवर्तन कर भी दिया आजादी के बाद की घटना है तो ये एक अभियान है पूरी पवित्रता के साथ इसको चलना है इतिहास इसलिए दोराया जाता है इसलिए सुनाया जाता है इसलिए बताया जाता है कि उसमें जो गर्व करने वाली बाते है उससे अपना स्वाविमान जगा सके और जो साउधानी वाली बाते है उनसे सीख भी ले सके तो 1857 की कृांती हमारा स्वाविमान जगाती है जैप्रकासनार스트 के क्रांती हमें एक होसला देती है लेकिन इसके साथ एक पाठ भी पढ़ाती है इसलिए इस बार जो करांती आए इस बार जो यहां आंदोलन आगे बढ़ रहा है इस बार जो यह परिवर्तन होगा वो इतनी साउधानी से होगा कि हम अपनी अतीद की भूलों को उसमें दोहराने नहीं देंगे माने हमारा जो मकसद है कि हम चाहें उबरष्टाचार को मिटाने की बात हो चाहें वो शिक्षा में सुधार की बात हो चाहें वो पूरे देश की कानौन विवस्था सासन विवस्था पूरे देश की असमानता बेवसील आचारी गुलामी को मिटाने की बात हो इसमें हमें उतावलापन नहीं करना इसलिए हमारे कुछ लोग जो ने एकदम से करते बबजी कब हो जाएगा परिवर्तन अरे थोड़ा धैरे तो रख लिए थोड़ा धैरे रखो स्वयम से सुरू करो यात्रा को अंताय कंशुद्ध करो अपना बिना अंताय कंशुद्ध किया यदि सत्ता भी मिल गई तो हम भी बेमान हो जाएंगे सामराज्य मिल गए परिवर्तन हो गया सब कुछ हो गया लेकिन आदमी का इमान जब तक नहीं बदलेगा उसका मन बदलत नहीं चेतना चित जब तक नहीं बदलेगा इसलिए हमारे परिवर्तन की पाठ शालाएं वो योग की भूमी पर शुरू होंगी और योग की भूमी पर खड़ा हुआ परिवर्तन कभी प्रडोभनों में जुक नहीं सकता वो देश के साथ और अपने साथ धोका नहीं कर सकता वो बेमान नहीं हो सकता यह एक बहुत बड़ी सावधानी है इसमें इसलिए परिवर्तन होगा अठारा सो सतावन की क्रांती में साथ वर्ष लगे थे जेपिक की क्रांती में धाई वर्ष लगे थे इस क्रांती में एक वर्ष में यह व्यान इतनी बुलंदी तक पहुंच जाएगा कल भाई राजिव के पास में एक भाई फोन करके बूलता है अभी तो भारत साविमान का जो ब्रांड वेल्यू है वो बहुत बड़ा हो गया है भारत साविमान का नाम एक वर्ष के भीतर भीतर अभी तो एक वर्ष पांच जन्वरी को होगा अभी भारसाविमान की सापना पांच जमरी 2009 को हुई है अभी यहां पूरा अभियान आज की स्थिति में बोलें तो अभी पांच मेहने भी पूरे नहीं हुए है पांच मेहने में इस भारसाविमान के अभियान को देश के करीब करीब देश के करीब करीब पतास करोड़ लोग ये जानने लगे हैं कि कोई अव्यान शुरू हो गया है देश के अंदर भारत साविमान का नाम लोगों की जुबान पर आ गया उसकी पूरी फिलोसफी उनको नहीं भी पता हो लेकिन ये जरूर पता है को बबार रामदियों ने योग कराने के साथ साथ एक कोई दूसरा कम सुरू कर दिया है पतास करोड से जादा लोगों तक पांच महीने में कोई बात पहुंच जाए हम आने वाले एक वर्ष के भीतर ये आवाज इस देश के सो करोड लोगों के कानों तक पहुंचाएं ये वियान आगे बढ़ेगा लेकिन इसमें साथ दानी रखनी है एक वर्ष मेवियान सुरू होना खड़ा होगा और इसके बाद में अंदोलन की दिशाईं तैह होंगी किस तरह से हमें परिवरतन को बड़े रूप में सुरू करना है इसलिए जल्द बाजिय नहीं होनी चाहिए धीरत से काम और मैंने का हमारे इस कार्री की पाट साला क्या है इसके ट्रेनिंग सेंटर का है ये तैयार कहा से होगा यूग की कक्षाओं से तैयार होगा इसलिए सुयम यूग करना है औरों को यूग करना है खुद को और समाज को खड़ा करना है फिर सत्ताएं, सामराज्य, व्यवस्थाएं, कानौन, सब कुछ बदलेगा लेकिन सरवात हमसे खुद से होगी और कोई जल्दबाजी ने कोई प्रणोफन नहीं और कोई चाह नहीं जिन्होंने देश को आजादी दिलाई है जिन्होंने परिवर्तन किया है कभी भी उन्होंने आजादी का सुख स्वहम नहीं भोगा है तो ये सार्थ और लालत के विश्भूत है यदि कोई संगाटन में आता भी है तो टिक न पाएगा क्योंकि उसको कुछ मिलेगा नहीं यहां से ये अपने सम्मान के लिए लालाई ही नहीं है ये देश के लिए है और अपने सामराज्य के लिए अपने सत्ताओं के संगासनों पर बैठने के लिए लड़ाई ही नहीं है इसलिए हमने पहले ही दिन से गोशना नहीं किये ये हमारा संकल्प है ना हमको सत्ताओं चाहिए ना हमको सामराज्य चाहिए हमको देश का सा अभिमान चाहिए और उसको किसी भी कीमत पर हम लेकर के रहें तो ये थोड़े सी बात मैंने सावधानी की विबीच में कही कि ये क्रान ती सावधानी पूरवक होश्यारी पूरवक, विबेक शीलता पूरवक चल करके हमको पानी है तो पहली बात अविशास नहीं रखना है जब भी कोई यात्रा सुरू होती है तो बहुत छोटे सी सुरू होती है हमारे भारसा विमान की यात्रा को तो पतंजली योग पीछ के दिवोग मंदर ट्रस्ट के करीब पिछले हमें पंद्रह से बीस वर्षों का हमें एक सामाजी का आधार मिला है उन करांतियों को आधार बनाने के लिए अपने आपको सापित करने के लिए भी बहुत समय लगा था यहां तो सारा बना बनाया भवन तयार खड़ा है बस अब तो अभी शेक होना बाकी है इसलिए निराशा की तो बात यह नहीं है बस बात है तब की संखर्ष की सावधाने की इसलिए इस यात्रा यह बात इसलिए एक प्रसंग कहा गया कि परिवर्तन असंभव नहीं है यह ऐसा नहीं कि कोई सपना या कलपणा नहीं है यह हकीकत है और ऐसी ही हकीकते पोरे विष्ः में ऐसे इतिहास दोराई गए और उन्ही इतिहासों में से एक बहाँ बहाँ इतिहास बहरत की बात जो अमरिका में घठा और दूसरे देशों में घठा कुछ उन्हीं तथ्यों के उपर भाई राजी वजी आगे प्रकाश डाल रहे हैं और मुझे लगता है जिस तरह से भाई राजी वजी बारसाव विमान में जी रहे हैं ऐसे ही करोडो लोड अब इस देश में खड़े होंगे और यालक अब गाउ गाउ जा करके हमें जगानी है घर घर दा करके हमें जगानी है मैं सब आपके लिए एक बाग के कहना चाहता हूँ जिसको हमेशा आप अपने दिल दिमाग में रखिए हर हकीकत पहले एक सपना होता है और हर सपना समय के बाद हकीकत में बदल जाता है आज हम सपना देख रहे हैं भारत की नई आजादी का नई विवस्था का चार-पांस साल के बाद कौन जाने ये हकीकत में बदलेगा आज वो सपना है कल वो हकीकत होगा दुनिया में हर सपना संकल्प के साथ हकीकत में बदल जाता है तो अगर हम संकल्ब के साथ लगे रहे तो हमारा भी सपना आने वाले समय में हकीकत में बदल जाएगा ये हर दुनिया के लिए वाक्य है मैं एक अमेरिका की छोटी सी कहानी सुनाओं तो आपको और उत्सा आएगा अमेरिका गुलाम हुआ अंग्रेजों का और अंग्रेजों ने अमेरिका को कैसे गुलाम बनाया 1492 में कोलंबस नाम का एक इस्पैनिश आदमी अमेरिका पहुँचा कोलंबस जो था वो इस्पैन का माफिया था डॉन था जैसे बासको डिगामा था भारत आया 1498 में वो पुर्तगाल का डॉन और माफिया था वैसे कोलंबस इस्पैन का डॉन और माफिया था 14 शताबदी में 13 चौदवी शताबदी में पूरे यूरोप में दो देश बहुत ताकतवर थे एक इस्पैन दूसरा पुर्तगाल ये जो इंग्लेंड ताकतवर बना है ये तो भारत को लूट कर बना है 13 चौदवी शताबदी तक तो इंग्लेंड की कोई हैसियत और अवकात नहीं थी 13 चौदवी शताबदी में तो इंग्लेंड इतना गरीब देश था कि 100 वर्ष में इंग्लेंड के 3.5 करोड लोग भूख से मर गए थे जो उनकी जनसंक्या का आधा थे कुल जनसंक्या थी लगबग 6.5 करोड की उसमें 3.5 करोड लोग भूख से मर गए थे लेकिन ये भी देखो कि वो इतना भूखा देश इतना कंगालों का देश इतना गरीबू का देश और बाद में जाकर के वो लुटेरों का देश बन गया और उसने पूरी दुनिया पर सामराजी बेगाम किया इसलिए उस वो देश वाले जो गरीबी में भूख में अभाओं में मर रहे थे और लुटेरे बन गये थे वो जब पूरी दुनिया पर सामराज्य कर सकते हैं तो हमारे पास तो बहुत कुछ है करने के लिए इसलिए दोनों चीज़ों को हमें देखना चाहिए कि आज हम कहते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते देज़सा ऐसी सलेगा यह आज सो में से 99 आदमे के जैसे भाई राजीव जी बार बार कह रहे थे कि जब 1857 के करांती भी तब जब 15 अगस 1947 को अंग्रेज भारत छोड़ करके गए यह जब 1942 में भारत छोड़ों आंदोलन सुरू हुआ तब हर समय लोग एकी बात कहते थे कि देशाजाद नहीं हो सकता आज हमने यही अपना आज का विशे रखा है कि यह सब बाते नकारत्मक बाते हैं और बहुत अची बात कहीं भाई राजीव ने कि हर हकीकत एक सुहाना सपना और एक कुरी कल्पना जैसा लगता है हर हकीकत एक सपना जैसी लगती है लेकिन वही सपना जब सच होता है तब हकीकत बन जाता है तो आपको ये विचार देने के लिए, ये भाव देने के लिए कि लोगों ने किस किस तरह से करांतिया की है और वो करांती, अभी जो हमारी ये करांती है ये तो क्रांति उन क्रांतियों का दश्वा हिस्सा होगी हमें तो इस क्रांति के बाद में भारत को विश्व की महाशक्ति बनाना वो हमारे लिए बड़ी सुनोती है या अपने वाले इन पापियों को परास्त करना ही हमारे लिए बड़ी सुनोती नहीं मैं अमरीका की कहाने सुना रहा हूँ कोलंबस नाम का एक लुटेरा डॉन माफिया 1492 में अमेरिका पहुँच गया और अमेरिका पहुँचने के बाद उसने देखा कि अमेरिकी सब्विता के जो लोग है उनके पास धन दौलत बहुत है अमेरिका की जो मूल सब्विता है ना उसका नाम है माया सब्विता माया सिविलाइजेशन तो मूल सब्विता उनकी उनके पास भरपूर धन, संपत्ती, सोना, चांदी, हीरे, जवाराग एश्वरे, एश्वरे, भरपूर कोलंबस की आखें चमक गई, चोंदिया गई उसको लगा कि ऐसे देश्वरे में आ गया उसने कभी सुना नहीं था अमेरिका के बारे में और उसने अमेरिका की कलपना भी नहीं की थी वो तो लिखता है अपनी डाइरी में कि वो गलती से भटकते हुए अमेरिका पहुँच गया नहीं था अमेरिका का लक्ष करके, पहुँच गया, जहाज लग गया उसका अमेरिका के किनारे, वहाँ पहुँचने के बाद जब उसने धन दौलत देखी, बहवव एश्वरे देखा तो उसने अपने कुछ साथियों को वापस इसस्पेन भेजा क्योंकि उस जमाने में टेलीफon तो होता नहीं था तो उसके कुछ साथियों को इसस्पेन भेजा और कहा कि बड़ी फौज भेजो यहाँ बहुत धन है, बहुत संपत्ती है तो उसके सहयोगी वापस इस्पेन आए फिर इस्पेन से फोजें गई और उसने लूट मार शुरू की अमेरिका में अमेरिका में जो मूल रूप से लोग रहते थे थे ना उनको दुरुभागे से एक गलत नाम दिया गया रेड इंडियन्स रेड इंडियन्स उनको क्यों कहते थे उनकी तुचा का रंग तावे जैसा होता है तावा होता ना तावा हम कहते हैं ना तावा ही रंग है कौपर कलर है तो अमेरिका के मूल निवासियों के शरीर की तुचा का रंग ऐसा होता था जैसे तावा होता है तो की जो नाक है न एक विशेष किसम की है ऐसी नाक चीन में नहीं है को वैसे भी भारत की तिलास में निकला था रुक गया उनचको इनसेशन लेखे ने इंडियन है और निकला था भारत की खोज में बीश में और पारा पड़ा गया तो ती बहुत थी और माया सब्विता के बारे में कहा जाता है कि वो इतनी ही अमीर और सम्रुद्ध थी जैसे हमारे सिंदु गाटी की सब्विता और वैसे भी आप भी भी मैं खुद अमरीका के लगवग काफी स्टेट भूमा हूं वहाँ प्राकृतिक संपदा इतनी जादा है वहरे इतनी जादा है धन इतना जादा है पैट्रॉल इतना जादा है शदीयों तक पूरी दुनिया को अमरीका पैट्रॉल दे सकता है लेकिन वो निकाल नहीं रहा है रिजर्व रक आव अपना बंढार ref यह इतनी जादा है आज भी दुनिया का बहुत सम्रुद वो मेरी लेंड के आसपास का मेरी लेंड एक जगह है अमेरिका में वहां का इलाका इन्होंने लूटा और जहाज भर-भर के सोना, चांदी, हीरे, जवारत अमेरिका से इस्पेन आना शुरू हुआ तो इस्पेन के लोगों की आँखे फट गई कितनी संपत्ती है तो दूसरे इस्पेनिश लोग जाने लगे और लूट-लूट के धन संपत्ती लाने लगे तो फिर अंग्रेजों का, ये सौरी इस्पेनिश लोगों का अमरीकियों से संगर्श हुआ और माया सब्विता के लोगों के साथ जब इनका संगर्श हुआ तो ये थोड़े कुरूर जादा थे इस्पेनिश लोग, बहुत कुरूर थे और बहुत निरंकुश थे और बहुत निर्मम थे दया, प्रेम, करुणा ये सब उनमें कहीं था ही नहीं उनकी डिक्शनरी में कहीं नहीं था तो जब तक उन्होंने लुटने दिया अपने आपको माया सब्विता के लोगों ने तब तक उन्होंने लूटा जब उन्होंने प्रतिरोध करना शुरू किया तो इन लोगोंने कतले आम करना शुरू किया और माया सब्विता के 11 करोड लोगों का गतले आम किया है एक दो हजार नहीं एक दो लाख नहीं एक दो करोड नहीं 11 करोड 11 करोड लोगों का नरसंगार किया इन लोगों खतम कर दिया और नरसंगार तलवार और बंदू कई दम पे नहीं किया कई कई तरीकों से किया पता है तरीके क्या थे जैसे ये माया सब्विता के लोगों के बीच में जाया करते थे और देख लिया कि उनकी संख्या जादा है और इनकी फौच कम है ये मार नहीं पाएंगे तलवारों से भी नहीं काट पाएंगे क्योंकि काटते काटते हाथ भी ठक जाता है ना एक सैनी कितने लोगों को काटेगा 10 को, 20 को, 100 को, 1500 को 1000, 10,000 हों तो कैसे काटेगा तो स्पेनिश लोग क्या किया करते थे कंबल भांटते थे उनको दान में कंबल दे रहे हैं आपको और उनमें वाइरस डाल देते थे और वो वाइरस मिले हुए कंबल जब वो ओडते थे तो वाइरस के इंफेक्शन से लाखों करोड़ों लोग मर जाते थे ऐसे मारा इन्होंने माय सब्विता के लोगों खतम कर दिया पूरी सब्विता को फिर ये स्पैनिश लोगों ने जब ये कतले आम मचाया लूट पाट की तो इस्पैनिश लोगों के साथ साथ अंग्रेज भी शामिल हो गए उसमें फ्रांसीजी भी शामिल हो गए उसमें और इन लोगों ने भरपूर अमेरिका को लूटा मूल अमेरिका को लोटा लोट के कंगाल और खराब कर दिया पूरा खतम कर दिया और उसके बाद अमेरिका को जिंदगी भर गुलाम बना के रखना है यूरोप का इसके लिए वहाँ बस्तियां बसाना शुरू किया तो बस्तियां बसाई गई जो मूल निवासी थे उनका कतले आम करके खातमा करके खतम कर दिया और वहाँ पर दूसरी बस्तियां बसाई गई तो इस्पेन से लोगों को लाकर पुर्टगाल से लोगों को लाकर फ्रांस से लोगों को लाकर अमरिका ये इंगलेंड से लोगों को लाकर स्कॉटलेंड से लोगों को लाकर बसाया गया और जो लोग सबसे पहले वहां जाकर बसाये गए वो लोग कौन थे उनका इतिहास जब मैंने ढूडा तो बहुत शर्म आती है ये बताते हुए कि वो सब जेल के कैदी थे स्कॉटलेंड की जेलों में जो कैदी थे उनको अमेरिका भेज दिया इंगलेंड की जेलों में जो कैदी थे उनको अमेरिका भेज दिया सबसे ज़्यादा इंगलेंड से गए थे सबसे ज़्यादा जो चोर उचके गुंडे मवाली बदमास उन सब को जाजों में भरके वहां मेज दिया माने अपने समाज का सारा कच्रा कूड़ा करकट अंग्रे जोने शिफ्ट कर दिया यह हकीकत है यह कोई मतलब पक्षपात पून बात नहीं है मैं इसमें कोई एक्जिजरेशन नहीं कर रहा हूं अत्षयोक्ती नहीं करो समाज के सबसे छटे हुए गुंडे बदमास लुचे लंपट लफंगे ममाली किसम के लोगों को वहां भेज दिया पुरुशों को और जो वैश्याएं होती थी यूरोप की उनको भेज दिया अमेरिका तो इंग्लेंड और यूरोप की वहश्या और लुचे लफंगे ममाली पुरुशों की मदद से जो पीड़ी पैदा हुई है वो आज की अमेरिकन पीड़ी है तालीमत बजाई है इसके एक बात दूसरी भी सुनिए अमरिका में बहुत तरह के लोग रहते हैं हम एक दृस्टी से ना देखें अमरिका में आज जो अमरिका है आज जो अमरिका है पूरी दुनिया के अच्छे लोग भी सब्वे लोग भी अमरिका में रहते हैं आज अमरिका अपने आप में कोई देश नहीं है मूल निवासी कोई है ये नहीं कौन है मूल निवासी जिनको रेड़ी इंडियन बोलते है मैं उनके घरों में गया हूँ मैंने वहाँ जाकर कि उनको देखा इतनी दुर्दसा है उतनी दुर्दसा हमारे यहां के गरीब लोगों की भी नहीं हिंदुस्तान के जो मूल अमरीकन है उन लोगों के लिए बाड़े बनाए हुए अंधेरों में रहते हैं वो बच्चों को न पढ़ाते हैं वहीं बीडी सिग्रेट तमाकू खाते रहते हैं ड्रग लेते रहते हैं पढ़े रहते हैं कोई सुदबुदी नहीं उनको आज भी वो मानों की वो पंदरवी सुदबी सताब्दी की जीवों की तरह रहते हैं और उनको वो आगया ना बढ़े हैं वो कुछ मांगया नहीं कल को वो ही रेड इंडियन बोनने लगे हैं सारे लोग तो बाहर चाहिए हैं क्योंकि वहां पर ये सच बात है वरासिया के लोग रहते हैं जापान के लोग रहते हैं चीन के लोग रहते हैं हमारे भारती हैं वहां बहुत मजबूत हैं आप सोच सकते हो आज अमरीका में जितने भी डोक्टर हैं उसके 33% डोक्टर हमारे भारती है तो इसलिए वहां की तो व्यवस्थाएं है आज पूरी दुनिया के लोग उधर हैं चूंकि वहां संसादन संपत्ती बहुत कुछ है तो आज का अमरीका उसको इस द्रिश्टी से मत देखना लेकिन वहां तो सभेता हैं पैदा हुई इसलिए अमरीका की अपनी कोई सभेता नहीं है अपन कहते हैं जी हम तो लेडिज लेडिज के साथ रहेंगे जेंट जेंट के साथ रहेंगे जैसे चाहेंगे तब तक रहेंगे जब चाहेंगे तब छोड़ देंगे और वहां कानो करण हम यहां करने लग जाते हैं हरे वो तो बिचारे थे ही गंदे वो तो थे ही मवाली वो पै प्रिवारिक सिस्टम इसलिए अब अमरीका भारत का अनुसरन करना चाता है रामाइन और माभारत की कथाएं सुना के वहां के लोगों का चरित रच्छा बनाना चाता है आज का अमरीका तो ये अन्तर आया है लेकिन उस समय की पुरानी कहानी सुना रहा हूं कि पंद्रवी शाताब्दी में अमेरिका के मूल लोगों का सफाया करके यूरोप की लोगों को ले जाके जब बसा दिया गया तब अमेरिका में कुछ लोग खड़े हुए कि ये कितने दिन चलेगा कब और अमेरिका गुलाम हो गया पूरी तरह से थोड़े समय स्पेन का गुलाम रहा बाद में फिर अंग्रेजों का गुलाम हो गया और अंग्रेजों ने अमरीका को स्पेनिश लोगों से जादा लूटा भूब लूटा है अमेरिका को जैसे अंग्रेजों ने भारत को लूटा ह है सत्रवी इठारवी शताथी में वैसे अमेरिका को लूटा है पंद्रवी 16 सत्रवी शताथी में और अंग्रेजों की इस लूट के खिलाफ फिर अमेरिका में अभियान शुरू हुय और silicone जो अभियान शुरू हुए उन अभियानों का मूल मंत्र यही था अपने देश में व्यवस्था परिवर्थन करना अंग्रेजों की सरकार चलती थी अंग्रेजों के कानून चलते थे अमेरिका में मैंने बता ना थोड़े दिन इस्पेनिश लोगों की सरकार चली इस्पेनिश कानून चले बाद में अंग्रेजों ने Spain से सत्ता का हस्तांतरन करके खुद अपने हाथ में सब कुछ ले लिया और Spanish लोगों को हराया अंग्रेजों ने अमेरिका पे कब्जा करने के लिए बाकाइदा England और Spain में युद्ध हुआ और स्पैनिश लोग अंग्रेजों से हारे युद्ध में तब अंग्रेजों को सत्ता हस्तांतरित हुई और अंग्रेजों ने कपजा किया फिर अंग्रेजों से अपने देश को आज़ाद कराने के लिए अमरीकियों ने संगर शुरू किया और जिन मूल अमरीकियों ने ये संगर शुरू किया था उन में से दो चार नाम आपको बताता हूँ एक बहुत बड़ा नाम है जॉर्ज वाशिंग अटन आपने सुना होगा अमेरिका की आजादी के लिए संगर शुरू करने वाले लोगों में से उनका बानाम बहुत आदर और शुरू करने वालों में उनका नाम बड़े आदर और शुरू करने वालों में उनका नाम बड़े आदर और शुरू करने वालों में उनका नाम बड़े आदर और शुरू करने वालों में उनका नाम बड़े आदर और शुरू करने वालों में उ और ये जॉर्ज वाशिंगटन जैसे कोई एक दो नेता ही थे अमेरिका में जो देखते थे कि हमारी आजादी आएगी अंग्रेजों से हम आजाद होंगे और एक दिन ये देश अपने पैरों पे खड़ा होगा स्वावलंबी होगा परावलंबन खतम होगा अमेरिका में भी जो भारत में हालत थी अमेरिका में आजादी आएगी परिवर्तन होगा वो एक दो लोगों की ही द्रश्टी में था जॉर्ज वाशिंगटन जैसे लोगों की द्रश्टी में लेकिन उन्होंने हिम्मत से और उत्साह से काम किया संगठन खड़ा किया पूरे अमेरिका में उ रंग्रेज परास्थ हुए और 4 जुलाई 1789 को अमेरिका आज़ाद हो गया और आज़ाद होकर अमेरिका में परिवर्टन आ गया मानें आप कल्पना कर सकते हैं 1770 तक 1760 तक 1750 तक पूरे अमेरिका में करोड़ों लोगों की आबादी में किसी को कल्पना नहीं थी किसी को ये उमीद नहीं थी किसी की अपेक्षा भी नहीं थी कि हम आज़ाद हो जाएंगे और 1789 में अमेरिका आज़ाद हो गया दो चार लोगों ने सपना देखा उस सपने को क्रियानवईत माने हकीकत में बदलने के लिए संगठन खड़ा किया पहले विचार होता है विचार के आधार पर हम सपना देखते हैं सपने को पूरा करने के लिए संगठन खड़ा करते हैं और संगठन के लोगों की क्रिया शीलता और उनकी कदिविदी वो अंजाम तक पहुँचाती है सपने को हकीकत बना देती है तो अमेरिका में भी वही हुआ, लोगों का सपना हकीकत में बदला, पहले तो जॉर्ज बॉशिंगटन ने अपना सपना लोगों का सपना बनाया, कि हम आजाद हो सकते हैं, हम स्वतंत्र हो सकते हैं, हमारी अपनी व्यवस्था हो सकती है, अंग्रेजों की ये लूट खोरी ब लैकिन उन्होंने आजादी हासिल की, और आजादी हासिल करके उन्होंने अपना एक रास्ता बनाया, उस रास्ते पर चलना शुरू किया, सबहाग मेंसे हमारी भारत में जितनी भी करांतियां हुई है करांति के नायकों को आजादी के बाद कभी भी कोई व्यवस्था समालने का मौका नहीं मिला थोड़ा सह दक्षन अफरिका में भी साउथ अफरिका जिसको बोलते हैं भी नेलसन मंडेला जी उनको भी आप अफरिका तो अभी आजाद हुआ कितने दिन पहले हैं यह अभी की घटना है हम लोग सोच रहे हैं कि यह दुनिया में कोई परिवर्तन ही नहीं होती है और जहें इशर के क्रिपासे उनको आशिरवाद भी फली भूत हो गया उन्होंने अब वहाँ संसद में योग सिखाने के लिए हमामंतरित किया अभी साथ अफरिकाद अमरीका आजाद हुआ आप सोचो 1492 से अमेरिका गुलाम हुआ आप ऐसा मान सकते हो 15 करीब करीब हिसाब लगाओ तो 100 साल 1500 से 1600 1600 से 1700 और 1700 से 1789 माने पौने 300 साल अमेरिका गुलाम रहा अंग्रेजों का और उसके बाद आजाद हो गया माने सपना देखा किसी ने संगठन बनाया किसी ने ताकत खड़ी की किसी ने परिवर तनकिया किसी ने और उनको भी आज़ादी आई पौने 300 साल अफरीका की कहानी और भी दर्दनाक है अफरीका तो साड़े 400 साल में आज़ाद हुआ अंग्रेजों की गुलामे से और एक चीज मैं एक चीज के बीच में जोड़ना चाहता हूँ हम लोग आज अंग्रेज हमारे हां से चले गए लेकिन सारी चीज हैं अंग्रेजों की आज हम फोलो करते हैं सड़क पर किदर चलते हैं हम लोग बोलो लेफ्ट में स्विच किदर होते हैं हमारे जब जलाते हैं स्विच को किसी चीज़ को स्विच को ओन करना हो तो स्विच किदर रहता है नेचे की तरफ ओन करता है या उपर की तरफ क्यों करते हैं क्योंकि अंग्रेज करते थे शड़क में दाइं तरफ क्यों चलते हैं क्योंकि अंग्रेज चलते थे गाड़ी में दाइं तरफी ड्राइविंग सीट क्यों होती है क्योंकि अंग्रेज उदर बैठते थे सारी चीजे कानून, न्याए, विवस्था, प्रसासन सारी अंग्रेजों की मैं अमरीका के लोगों की बहादरू के लिए और उनके शोड़े के लिए अंधानों करणों ने नहीं किया आज अमरीका ही ऐसा देश है जो अंग्रेजों की बनाईवी एक भी ववस्था को नहीं मानता है उसने सारी ववस्थाएं अपने खुद खड़ी की आप देखिए जो भी लोग आप में से अमरीका गए होंगे अंग्रेज अमरीकन लोग किधर चलते हैं सड़क पर राइट में राइट में अरे सुनो हो ये ये बड़ी काम की बात है उनोंने कहा अंग्रेज जिधर से दाता था उसके उल्टा जाना है हमको क्योंकि उनोंने बहुत रूंदा हमको बहुत परेशान किया हमको ये एक तो यहां के लोगों में अमरीका के लोगों में वो सीच नीचे की तरफ नहीं दवाते हैं उपर की तरफ वो ड्राइविंग सीच की दर होती है उदर लेफ्ट में ठीक अब तो थोड़ी राइट में भी होगी लेकिन हरे जब अमरीका के लोग साविमान हो सकते हैं तो हम भारतियों क्यों अपने साविमान को खोकर के जी रहें ये मेरा कहने का भी का है ये अफरीका का उधारन और भी दर्दनाक है आप जानते हैं अफरीका को साड़े चार सो साल तक रोंदा अंग्रेज होने सोलवी शताबदी में अफरीका में घुस गई अंग्रेज और सोलवी शताबदी से लगातार बीसवी शताबदी के उत्तरारद तक लूटते रहे पूरे अफरीका को अफरीका में इतनी संपता है सोना, हीरा, मोती मैं जब अफरीका की बात आई तो इसलिए बीच में कह रहा हूँ मैं इंग्लेड में जब गाया तो देखने गाया था अपना कोही नूर जो अंग्रेज चुरा के रहे के था चोरी का सामाए नुमाइस में रखा हुआ है अब तो यह बड़ा विसे था सारा सामाण पुरी दुनिया से चोर के लाए सोना, चांदी, हीरे, जवारत और सारी दुनिया को दिखाते हैं देखो हम इतने बड़े चोर है मैंने वहाई बोला तो लोग हैसर हैं वहाँ कि भापे जब यह क्या बोल रहे हैं मैंने का सत्वात है हरी चोर, उचके, गुंडे, मवाली सारी दुनिया का सामाण लूट के लेके आए और फिर दिखा रहे देखो हम चोर है मैं वहाँ अपना कोही नूर देखने गया इतने ज़्यादा उन्होंने वो इंग्लेंड में जमा किये हुए इस बार मैंने भाई राजीब को बोल मन का आपको भी दिखा के लाता हूँ आप अभी कहानी सुनाते हो वाँ की आप देखो किस सरे से लूटा इन्होंने सोना, मैं जब गया हूँ ओ वहां स्कोटलंड में तो बोले बबदी इस मुकान में 500 तंज 10 e सो तन यहां 500 टंज 10 अज़ला लग लग जगे मैंने इससो ना कहاں से आया तो बड़ोसले के भाराती थी खड़ाता है बोले बबदी अपना ही तो है अज है आज ये हमें हम को आखे दिखाते है न akenी भारती है लोग भी भी ताकत वरогоan तो में उनको पहले तो इनको योग सिखाके बॉलो कि पहले तुम धन संपदा लूट के लेकर आये थे अब तो हम तुम को योग की संपदा देते और तुम कहते हो नहीं कि तुम यहां से कमा रहे हो मैंने का अभी तो हमारे पूरवजों से जितना तुम लेके गए थे उसका एक प्रतिशथ भी हमने तुम से वापस ने लिया भी तो बहुत लेना बाकी है अफरीका को साड़े चार सो साल सोलवी सताबदी से बीशवी सताबदी के उतरार तक लूटा है अंग्रेजों ने और दुनिया की सबसे बड़ी सोने की संपदा अफरीका में दुनिया की सबसे बड़ी संपदा अफरीका में दुनिया की हीरे की सबसे बड़ी खदाने और सबसे ज़्यादा खदाने सबसे बड़ी सबसे ज़्यादा टनो टनो हिसाब से हीरा निकलता है टनो टनो हिसाब से सोना निकलता है टनो टनो के हिसाब से चान्दी निकलती है टनो टनो के हिसाब से बेश कीमती पत्थर वहां निकलते हैं अफरीका जो गरीब दिखता है ब लूटा इन अंग्रेजों ने और लूटा ही नहीं बरवरता से उसका दोहन किया खतम किया जैसे मैं तो कई बात अफरीका का इतिहास पढ़ता हूं और भारत का इतिहास पढ़ता हूं तो बहुत दर्द के साथ आपसे यह कहना चाहता हूं कि भारत पर जितने अत्याचार अं दौलत लूट कर ले गए लेकिन हमारी जातियों को खतम नहीं कर पाए हमारी सब्धिता को नेस्तना बूद नहीं कर पाए हमारी संस्कृति को जड़ मूल से अंग्रेज नाश नहीं कर पाए कोशिश उन्होंने बहुत की भारतिय संस्कृति भारतिय सब्धिता और भारतिय ज जाती समूहों को जडमूल से नाश कर देने की अंग्रेज वो नहीं कर पाए। लेकिन अफरीका में तो उन्होंने जाती समूहों को जडमूल से नाश कर दिया। जातीयां खतम हो गई हैं पूरी अफरीका में अब वो जातीयां ही नहीं बची हैं जो 400 साल पहले हुआ करती थी और अफरीकी संस्कृती और सब्विता जो 400 साल पहले अस्ती खेलती दुनिया को आदर्श और दीपक दिखाने वाली थी वो आज सब्विता के नाम पे नामों निशान मिट गया है उनका जो भी कुछ है इस समय अफरीका में वो सब अंग्रेजों का और अंग्रेजियत का दिया हुआ है उनकी अपने खान पान उनकी अपने रहन सहन उनकी अपनी बेशबूशा उनकी अपनी संस्कृती की भाषाएं आपको मालूम है सबसे ज्यादा यह लोक भाशाएं दुनिया के किसी एक महादूईप में रही है, ntो अफरीका में रही है, सबसे ज़्यादा भाशा है, हिंदुसतान के बारे में आप कल्पना करते हैं, हिंदुसतान तो कोई महादूईप नहीं है, लेकिन एक महादूईप का छोटा सा खंड है, इतना सम्रुद शाली रहा है भाशा के इस्तर पर बोलियों के इस्तर पर भूशा के इस्तर पर खान पान भोजन की 400 साल पहले की उनकी परंपराओं को देखेंगे और जानेंगे तो आँखों दातों से उंगली दवानी पड़ती है इतने हैरान करने वाले आकड़े और दस्तावेज मिलते हैं अफरीका के खान पान की इतनी विवित्ता उस देश में हर एक इलाके में खान पीन के इतने सामान मिल जाएं कि कोई आदमी जनम से पैदा हो और मरत्यू के दिन तक हर दिन एक नया वियंजन खाने की इक्षा व्यक्त करे तो अफरीका में मौझूद रहा है चार सो साल पहले था और उनकी चिकितसा पद्धिती तो दुनिया में अधबुत रही है जैसे हमारी एक चिकितसा पद्धिती रही आयरुवेद जिसने सारी दुनिया को एक दिशा दी है वैसे ही अफरीका की अधबुत चिकितसा पद्धिती रही है कुछ इसी तरह की जैसे आयरुवेद रहा है और अधबुत चिकितसा पद्धिती रही है सिक्षा की उनकी अपनी पद्धिती रही है टेक्नोलोजी में वो बहुत आगे रहे हैं 400 साल पहले विग्यान में बहुत सारी खोजें उनके यहां से हुई है बहुत सारी बातों में वो हम से मिलते जुलते हैं काफी चीजें उनकी हिंदुस्तान से मिलती जुलती हैं और अफरीका और हिंदुस्तान का अध्यन किया जाए तो अफरीका की रिचनेस का सबसे बड़ा कारण है 400 साल पहले के दस्तावेज देखने के बार भारत से उनका संबंद अफरीका के 53 देशों का भारत के साथ 3000 साल पुराना संबंद रहा है 53 देशों का एक देश है उसमें से साउथ अफरीका पूरा अफरीका साउथ अफरीका नहीं है पूरा अफरीका तो बहुत बड़ा खंड है साउथ अफरीका उसका एक छोटा सा देश है साउथ अफरीका है, सोमालिया है, रोडेशिया है, जिंबोबे है ऐसे वहाँ छोटे छोटे त्रेपन देश है उन त्रेपन देशों का तीन हजार साल तक भारत के साथ सीधा संबन्द रहा है व्यापार के आधार पर सिक्षा के आधार पर विग्यान और विग्यानिक्ता के आधार यहां के व्यापारी अफरीका में तीन हजार साल व्यापार करते रहे आपको सुनके हरानी होगी 400 साल पहले तक हिंदुस्तान का सबसे ज़्यादा कपड़ा खरीदने वाला देश अफरीका ही था हिंदुस्तान के सबसे ज़्यादा मसाला खरीदने वाला देश अफरीका ही था हिंदुस्तान की सबसे ज़ादा खाने पीने की वस्तुएं खरीदने वाला देश अफरीका ही था हिंदुस्तान के वैग्यानिकों के आने जाने का सबसे पसंदिदा इस्थान अफरीका था हमने कपड़ा बनाने की जो टेकनॉलजी है वो सबसे पहले अफरीका को दी और अफरीका से फिर वो इंग्लेंड में पहुँची और इंग्लेंड ने उसकी फिर नकल करके अपने आटेक्स राइंग मिले इस ताफिते की तो भारत का अफरीका का तीन हजार साल का व्यापारिक, सैक्षनिक, आध्यात्मिक और सांस्कृतिक संबंद रहा है उस संबंद की ताकत पर अफरीका उतना ही समरुद्शाली था जितना करीब भारत था और हम अफरीका को जो भी माल बेचते थे, अफरीका उसके बदले में हमको सोना देता था हम जो अफरीका को बेचते थे, उसके बदले में अफरीका हमको हीरे जवारा देता था इसलिए भारत में सबसे बड़ा हीरे का बंडार इकट्था हुआ इसलिए भारत में सबसे बड़ा सोने का बंडार बन गया इसलिए भारत में सबसे बड़ा चांदी का बंडार बन गया आप जानते हैं भौगवलिक रूप से भारत में सोना पैदा नहीं होता जादा हमने तीन हजार साल अफरीका को ऐसी वस्तुएं बेची जो उनके यहां नहीं होती थी और अफरीका ने तीन हजार साल ऐसी वस्तुएं हमको दी जो हमारे यहां नहीं होती थी बार्टर सिस्टम का व्यापार हमने अफरीका से किया भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साजीदार अफरीका रहा तीन हजार साल इसा के जनम से एक हजार साल पहले से महात्मा इसा की बात की जाती है ना फस्टेडी की बात करते है उनके जनम के एक हजार साल पहले से भारत और अफरीका के व्यापार इस्थापित हो चुके थे और भारत के मूल व्यापारी वहां जाके व्यापार करते थे और अफरीका के लोग यहां आकर बहुत कुछ सीख के वापस जाये करते थे तो भारत और अफ्रीका का सांस्कृतिक आध्यात्मिक और वैचारिक सब तरह का संबंद रहने से जब वहां की समरुद्धी बहुत जबर्जस थी तो यहां भी वो थोड़ी सी समरुद्धी आई और हम भी उनके जैसे ही समरुदशाली हुए बाद में सोलवी शतापदी में अंग्रेजों की नजर अफ्रीका पे पड़ गई क्योंकि मैंने बताया ना अंग्रेज भुकमरी के शिकार थे इतनी भूख से मौते होती थी कि पूरा समाज परेशान था इसलिए वो समाज ने बाहर जाना शुरू किया देखिए हम भारतवा कभी भी बाहर नहीं गए क्योंकि हम भुकमरी के शिकार कभी हुए ही नहीं जो भूख का शिकार होता है जिसको अभाव बहुत होता है जिसको बेवसी बहुत होती है जिसको लाचारी बहुत होती है वही बाहर जाता है आप जानते हैं न बाहर जाने का जो सिध्धान्त है वो यही है भूख से पीलित जो समाज होगा बेवसी से पीलित लाचारी से पीलित जो समाज होगा उसके लोग बाहर का रुख करेंगे कि चलो कहीं से कुछ कमा खा के लाएं आज जो जा रहे हैं वो इस जा रहे हैं कि यहां से जादा जामे लेगा यह है सिद्धान को तो वो यहां भी एक तरह से भूक और बेवसी के शिकार है भारत में उनको भूक और बेवसी लगती है अमेरिका जाके कुछ जादा समरुद्धी आएगी तो हजारों साल से भारत के समाज में समरुद्धी रही, संपत्ती रही, इसलिए भारत के लोग कभी बाहर नहीं गए, कहीं व्यापार करने के लिए तो गए, लूट मार करने के लिए नहीं गए, लूट खसोट के लाने के लिए नहीं गए हम गए तो सिक्षा का प्रचार करने संस्कृती और संस्कृत का प्रचार करने हम गए तो व्यापार का काम करने या सब्विता का प्रचार करने अंग्रेज गए तो लूट मार करने क्योंकि वही उनकी सबसे बड़ी प्राथमिकता थी East India Company के तो पुराने दस्तावेज बताते हैं कि ये company बनी थी समुद्र के रास्ते से जो जहाज जाते थे व्यापार करने के लिए उन जहाजों को लूटने के लिए ये company बनी थी East India लुटेरों की company थी इसके board of directors की पूरी लिस्ट है मेरे पास 21 लोग थे सब बड़े-बड़े लुटेरे उसमें इंग्लेंड के लंदन के उस जमाने के छटे हुए लुटेरे डॉन माफिया East India Company के board of directors में हुआ करते थे उनका धंदाई ये था कि इंग्लेंड के नजदीक समुद्र के रास्ते से जो जहाज भी जाएगा उसको डुबो देना उसका माल लूट लेना इसके लिए वो company बनी थी और इंग्लेंड में ट्रेड का मतलब ही लूट होता है इस इंडिया कंपनी ट्रेडिंग कंपनी थी माने लूट मार करने वाली कंपनी आप डिक्शनरी में ट्रेड का आर्थ निकालेंगे न 16-17 सेंचुरी की डिक्शनरी देखेंगे ये वैब्सर डिक्शनरी सबसे पुरानी हैं उसमें T.R.A.D. ट्रेड is equal to plundering बिलकुल साफ साफ लिखा लिखा है trade के सामने लिखा है लूट मार प्लंडरिंग माने लूट मार तो इस इंडिया कंपणी ट्रेडिंग कंपणी थी तो हमारे दिमाग में क्या कलपना आती है ट्रेडिंग कंपणी का माने व्यापार करने वाली, कुछ खरीद बेच करने वाली उनके लिए ट्रेडिंग का माने हैं लूट मार करने वाले तो ये लूट मार करने वाले लोग जहां जहां गए भारत में गए हों अफरीका में गए हों या अमरीका में गए हों या दुनिया के दूसरे देशों में गए हों हर जगे उन्होंने एक ही काम किया है लूट मार, लूट मार, नूट मार और वहां की स्थानी विवस्ताओं को दोस्त करना और उस अफरीका ने जो साड़े चार सो साल लुटता रहा अपनी आजादी का इतिहास लिखा है अफरीका में जैसे यहां मात्मा गांदी हुए सरदार भगत सिंग हुए लोकमा निटिलक हुए विनायक दामोदर सावर कर हुए ऐसे ही अफरीका में बड़े बीर करन्तिकारी हुए नेलसन मंडेला उसमें से एक है जिनका नाम आप सब आज जानते हैं उनको अफरीका का महात्मा गांदी कहा जाता है इतनी हैसियत के व्यक्ति और उनसे पहले सैकडों शताब्दियों तक ऐसे करन्तिकारी वहां होते रहें अपने लिए संगर्ष करते रहें लड़ाई लड़ते रहें इस्ट अफरीका में जो संगर्ष हुआ उस आजादी की लड़ाई में भारतिये लोग अग्रणी थे और अफरीका को मुक्त कराने में उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया वहां कि सरकार भी अविस बात कुमान तो मेरा आप से सिर्फ इतना कहना है कि साड़े चार सो साल की गुलामी से अफरीका आजाद हुआ परिवर्तन उनके हां हुआ जिसकी कलपना किसी ने कभी की नहीं दुनिया में दुनिया के लोग कभी कलपना नहीं कर सकते थे कि अफरीका आजाद होगा अफरीका वाले तो हताशा और निराशा में थे ही दुनिया के लोग कहते हैं यह अफरीका तो कभी आज़ाद नहीं हो सकता लेकिन वो भी आज़ाद हुआ हिंदुस्तान की आज़ादी ने दुनिया के पचास से ज़्यादा देशों को आज़ाद कराया है आपको मालू है हम जैसे ही 1947 में आज़ाद हुए धड़ा धड़ देश के देश आज़ाद होना शुरू हो गए 1949 में चीन की आज़ादी आई है आपको मालू है हमसे दो साल बाद चीन आज़ाद हुआ और चीन में भी ऐसे ही एक करांतिकारी ने सपना देखा कि वो भी आज़ाद हो सकते हैं व्यवस्था बदल सकते हैं और पूरी सप्ता बदल सकते हैं परिवरतन समाज में और सप्ता में दोनों इस तर पर हो सकता है माओ जे दौन बहुत बड़ा करांतिवीर था चीन का ऐसा ही सपना देखने वाला आदमी था जैसे हम भारत के लोगों को जानते हैं महात्मा गांदी, बगत सिंग, उदम सिंग, चंदर शेकर ऐसी माओ जे दौन था उसने सपना देखा कि चीन को आजाद कराना है चीन भी ऐसी ही गुलामी का शिकार था अंग्रेजों ने चीन को भी लूटाया आपको मालूम है और पूरे चीन को अंग्रेजों ने अफीम पिला पिला के बरबाद कर दिया था पूरे चीन को अंग्रेज क्या करते थे हिंदुस्तान से अफीम ले जाते थे चीन में बेचते थे चीन से चाय लाते थे भारत में बेचते थे भारत को चाय पिलाकर बरबाद किया और चीन को अफीम पिलाकर बरबाद कर नहीं सच बात है ने अभी हमारे नेता हमको दारू पिला के बन दारू पियो, सिगरेट पियो, बिड़ी पियो, ड्रग लो, तुम मरो, जो जिस समाज को गुलाम बनाना हो, उसको नसेडी बना दो, वो कभी रोश में नहीं आएंगे, वो सुचेंगे हम तो स्वर्ग में रह रहे हैं, जो दार भी भारत को ये आजादी नहीं है, ये दारू पिला के देश को सुलाया हुआ है, पियो दारू, पियो सिगरेट, पियो बीड़ी, खाओ तमाखो, खाओ गुठका, ये हमारी आद की भी आजादी, और रूस में भी तो हुआ, 1919 में, रूस में एक बड़ी करांथी हुई है, जिसको रूस के लोग बोल्शेविक Revolution कहते हैं, बोल्शेविक करांथी कहते हैं, 1919 के पहले रूस की भी हालत यही थी, 1919 में रूस के पहले ऐसा ही सामन्त वाथ था जैसे भारत में किई बार आपको चित्रित किया जाता या पिक्शराइज किया जाता है, पूरी संपत्ती रूस की, रूस नहीं कहना चाहिए, रूस के आसपास के छोटे बड़े 20-25 देशों का जो संग ता, सोवियत संग जिसको कहा जाता था, वहाँ सारी की सारी संपत्ती का केंदरी करण हो गया, 1919 के पहले, जमीन हजारों एकड कुछ थोड़े से किसानों के हाथ में, और कारखान करोणों करोणों रूपई की संपत्ती के थोड़े से हाथ में, रशियन हिस्ट्री का जब मैं अध्यन किया तो मुझे पता चला कि पूरी संपत्ती रूस की 5-7 प्रतिशत लोगों के हाथ में आ गई थी, पूरी संपत्त, समाज की 93% कैपिटल, 93% पूझी और संसाधन, 7-8 प्रतिशत लोगों के हाथ में केंद्रित हो गए थे, जमीन 8-10 प्रतिशत किसानों के हाथ में केंद्रित हो गई, 1000 एकर जमीन एक एक किसान के हाथ में, और सेकड़ों सेकड़ों कार खाने और धन संपत्ती कुछ लोगों के हाथ में, तब वहाँ लेनिन जैसे लोग खड़ परिवर्तन करना है और वो व्यवस्था परिवर्तन का सपना देखने वाला अकेला आदमी संगठन बनाते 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 एक दिन इस स्थती में आ गया कि पूरी व्यवस्था को बदल दिया ध्वस्थ कर दिया और सब कुछ नया हो गया तो आज के इस पूरे व्याख्यान का जो मुख्य भूल बिंदू है, जो आपके ध्यान में लाने का है, वो ये ही है कि परिवर्टन होता है, सपना देखने वाला कोई एक होता है, फिर वो एक आदमी अपने विचार से सपना देखने वाले लोगों की जमात खड़ी करता है, जब करोणों लोग उसकी शक्ती हो जाते हैं तो वो सपना बहुत आसानी से हकीकत में बदल जाता है तो एक सपना लेनिन ने देखा रूस में, एक सपना वाशिंग अटन जॉर्ज वाशिंग अटन ने देखा अमेरिका में, एक सपना नेलसन मंडेला ने देखा अफरीका में, एक सपना कभी 1947 के पहले भारत में देखा नाना साथ पेश्वा, महात्मा गांधी जैसे लोगों न आज़ादी के बाद कभी देखा जेपी ने और अब मैं मानता हूँ कि वही सपना परम पुझनी स्वामी रामदेव जी आज देख रहे हैं और करोडों लोगों का सपना जिस दिन ये हो जाएगा उस दिन इस देश में पूरी व्यवस्था बदलेगी नई आज़ादी आएगी नई व्यवस्था बदलेगी भले आज हम सैनिक हैं तो हमको दिखाई नहीं देता लेकिन सेना पती को दिखाई देता है तो आप अभी सेना पती की आँखों से देखिए आप अपनी आँखों से मत देखिए क्योंकि आपको तो दिखाई देगा नहीं, मुझे दिखाई देगा नहीं, आपको दिखाई देगा नहीं तो अपने सेनापती को जो दिख रहा है, अपने लीडर को जो दिख रहा है, अपने आध्यात्मिक गुरू को जो दिख रहा है वही आँखें आप बन जाईए आपको भी वही दिखने लगेगा और आप भी कहने लगो कि बहुत जल्दी कोई बड़ा जलजला इस देश में आने वाला है बहुत जल्दी कोई व्यवस्था परिवर्तन का काम इस देश में होने ही वाला है बस ध्यान इतना ही रखना है कि हर देश के व्यवस्था परिवर्तन के आंदोलन में कुछ एक दो कमजोरियां रही है अपने देश में भी व्यवस्था परिवर्तन के आंदोलन में एक दो कमजोरियां रही है सबसे बड़ी कमजोरी रही है किसी भी देश के व्यवस्था परिवर्तन के आंदोलन में वो धीरज, धैरी की कमी धीरज नहीं होने से, धैरी नहीं होने से समय से पहले कोई काम शुरू कर दिया और अति उत्साह में ऐसा कर दिया कि थोड़े दिन में निराशा और अवसाद के शिकार होके डिप्रेशन के शिकार होके बैट गए हमें वो कमी नहीं आने पाए हमें वो धीरच की कमी ना आने पाए हम अधीर ना होने पाए हम धीरच बनाई रखें अपना और दूसरों का धीरच टिकाई रखें और दूसरा जब भी व्यवस्था परिवर्तन का समय नजदी काता है स्वार्थी लोग सबसे आगे आजाते हैं ध्यान रखना ये अभी तो वो दूर से बैठ के देख रहे हैं वो एक हम अंग्रेजी में कहते हैं ना दीवार पर बैठ के जुलूस का देखने वाले लोग अभी सारे स्वार्थी लोग पार्टियों के नेता वहीं बैठ के देख रहे हैं बाबा जी कहां तक आगे बढ़ रहे हैं कितने आगे बढ़ रहे हैं कितने लोग जुड गए हैं और कितने जुडने की तैयारी है जैसे ही जल जला शुरू होगा ये सब कूद के आगे आ जाएंगे और जंडा उठा के सबसे पहले आपके आगे चलेंगे तब आपको ध्यान रखना है कि इनको आगे नहीं आने देना है इनको जंडा नहीं उठाने देना है जंडा आपके हाथ में रहेगा वो आपके पीछे चलेंगे इतना ही मुझे आपसे कहना है धन्यवाद